हाय, मेरा नाम है श्रेयांश और कैसे हो आप सभी लोग। मैं आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत करता हूँ FlutterFlow के एक नए वीडियो में। और जो आज की वीडियो है वो सबसे ज़्यादा रिक्वेस्टेड टॉपिक के ऊपर है, जो है आपका CMS। चाहे आप E-commerce बनाओ, चाहे आप कोई न्यूज़ का ऐप बनाओ, चाहे कोई आर्टिकल पब्लिशिंग का ऐप बनाओ, वहाँ पे आपको CMS ज़रूर चाहिए होता है। CMS का मतलब होता है कंटेंट मैनेजमेंट सिस्टम, जहाँ से यूज़र अपने कंटेंट को मैनेज करता है। यूज़र मतलब जैसे जो एडमिन हो गया वो कंटेंट को मैनेज करता है, ठीक है। तो उसी चीज़ को बनाएंगे और ये प्रोजेक्ट जो होगा वो फुल्ली मतलब फुल सीरीज़ आएगी इसकी, ठीक है। क्योंकि मैंने बहुत सारे प्रोजेक्ट्स ऐसे हैं जो मैंने बीच में छोड़े हैं, लेकिन अभी कुछ टाइम से मैं सारे प्रोजेक्ट्स को कंप्लीट कर रहा हूँ। तो ये जो प्रोजेक्ट होगा हो सकता है कि लंबा भी चला जाए या हो सकता है कई पार्ट में आए, तो प्लीज़ आप पूरे प्रोजेक्ट में बने रहना, क्योंकि इसमें मैं कंप्लीट CMS बताऊंगा। कुछ सीरीज़ तक हमारा सिर्फ यूआई डिज़ाइन चलेगा, उसके बाद हमारा बैकएंड चलेगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और वीडियो को शुरू करने से पहले एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप लोगों के लिए कि जो आप लोग मेरी वेबसाइट से परचेस करते हो, जो हमारी यूआई हो गई या तो कोई ऐप हो गया या बैकएंड फ्रंट एंड दोनों हो गया, तो उसमें कुछ पेजेस आपको खुद कस्टमाइज़ करने पड़ेंगे। वो मैंने इसलिए किया हुआ है क्योंकि अगर मैं सभी पेज को डिज़ाइन कर दूं और आप लोग सीधे उसको बिल्ड करके एपीके बिल्ड करके प्ले स्टोर पे सबमिट करना शुरू कर दोगे तो हो सकता है कॉपीराइट का इशू आ जाए, ठीक है। तो इसलिए कुछ पेजेस आप अपने से कस्टमाइज़ करना और उसके अंदर भी आप कस्टमाइजेशन कर देना, मतलब जो मैंने पेजेस बनाए उसके अंदर थोड़ा सा कस्टमाइज़ करना, कलर चेंज करना या तो थोड़ा सा टेक्स्ट चेंज कर देना, ये सारी चीज़ें कर देना आप लोग, ठीक है। तो अगर आप लोग को वो अच्छा लगता हो तो आप एक बार कमेंट करके बता देना, नहीं तो अगर आपको फुल ऐप चाहिए तो आप हमारे से सर्विस भी ले सकते हो कि अगर आपको पूरा वो ऐप बनवाना है तो, जो भी मेरे वेबसाइट्स पे हैं। चलिए ये तो थोड़ा सा एडवर्टीज़मेंट हो गया। अब आते हैं अपने मेन टॉपिक के ऊपर, ठीक है। तो मैंने एक फ्री का थीम यूज़ किया हुआ है इसमें, जो मैं आपको इसमें बनाऊंगा वो फ्री की थीम है, आप उसको फिग्मा पे देख सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पे इस प्रोजेक्ट को क्लोन कर दूंगा जिससे कि आप मेरी वेबसाइट पे जाके इस थीम को भी परचेस कर सकते हो, ठीक। जो भी थीम होगी वो FlutterFlow में पूरी बिल्ड रहेगी। चलो वीडियो को शुरू करते हैं और बढ़ते हैं अपने टॉपिक की तरफ। देखो सबसे पहले हमें क्या करना होगा, हमें समझना होगा कि हमें क्या-क्या चीज़ें इसमें रखनी है, जैसे मतलब कितनी कैटेगरीज हमें रखनी है CMS के अंदर। अगर आप E-commerce बना रहे हो, ठीक है, तो आप प्रोडक्ट रखोगे, ठीक, और इनबॉक्स रखोगे जहाँ पे कस्टमर चैट कर पाए आपसे, उसके बाद ऑर्डर का लिस्ट रखोगे, देन प्रोडक्ट का स्टॉक रखोगे कि प्रोडक्ट अवेलेबल है या नहीं है, उसके बाद प्राइसिंग रखोगे, कैलेंडर रखोगे, मतलब कुछ इवेंट्स कराने हैं आपको, टू डू रखोगे, मतलब कुछ आपके दिमाग में है कि हाँ कल ये वाली चीज़ करनी है, तो उसे टू डू लिस्ट टाइप में बना के रखोगे आप लोग। तो अभी फ़िलहाल में हम तीन चीज़ें लेके चलते हैं, जो होगा सबसे पहला हमारा डैशबोर्ड, प्रोडक्ट और इनबॉक्स का, ठीक है। इसका यूआई बनाते हैं। तो यूआई बनाने से पहले थोड़ी सी चीज़ें हम कस्टमाइज़ करेंगे, जो होगा हमारा सेटिंग के अंदर। यहाँ पे आएंगे और वेब पब्लिशिंग के अंदर आएंगे।
ठीक है। यहाँ पे हमको दिखाएगा कि हमारा जो वेब है वो सभी सपोर्ट नहीं कर रहा है, वेब सपोर्ट नहीं है अभी। तो यहाँ पे क्लिक करके हम लोग सीधे आएंगे ओपन प्लेटफॉर्म सेटिंग पे और इसको हम लोग वेब को ऑन कर देंगे, ठीक है। अब एडवांस वेब सेटिंग है हमारी यहाँ पे, मैं यहाँ पे कर देता हूँ यूज़ ओरिजिनल इंजन इनिशियलाइजेशन कर देता हूँ और यूज़ कैनवास किट, ठीक। अब नीचे आएंगे वेब पब्लिशिंग के अंदर और यहाँ पे मैं डाल देता हूँ सी आर एम, नहीं सी आर एम नहीं सी एम एस है ना ये हमारा, तो C M S e commerce कर देता हूँ, या तो मैं ऐसे कर दूँ e commerce C M S, C M S कर, वैसे ये नहीं है सही, सी एम एस कर देता हूँ, ठीक। ये हो गया आपका इंडिविजुअल पेज टाइटल, टाइटल कर देना, मतलब हर पेज का अपना खुद का ही टाइटल होगा। इसको कर दो आप ऑन। उसके बाद अलाउ शोकेसिंग, अगर आपको फ्लटर फ्लो को नीचे दिखाना है कि हाँ फ्लटर फ्लो पे बिल्ड हुआ है तो आप इसको ऑन कर देना, नहीं तो रहने दो ऐसे ही। अलाउ सर्च इंजन इंडेक्सिंग, अगर आपको चाहते हो कि सर्च इंजन पे इंडेक्स हो ये चीज़ तो आप इसको ऑन कर सकते हो, नहीं तो ऐसे जैसे है इसको छोड़ दो ऐसे ही, ठीक है। हो गया। अब थोड़ा कलर्स भी देख लेते हैं, हमारे पास कलर्स क्या-क्या दिए हुए हैं। जो हमारा कलर है वो तो नॉर्मल ही है जो सभी ऐप्स में होता है, लेकिन हमें ऐसा नहीं करना है, हमें थोड़ी सी चीज़ें चेंज करनी होगी क्योंकि हम लोग ई कॉमर्स का बना रहे हैं तो थोड़ा सा चेंज ज़रूरी है। तो देख लेते हैं, अगर हमारे पास एक काम करता हूँ, सबसे पहले मैं यहाँ पे कुछ ऐड कर देता हूँ, तभी हमारे पास कलर पता चलेगा, है ना। तो चलो इसको मैं मान लो यहाँ पे ऐप बार ऐड कर दिया, ठीक। अब कलर में आता हूँ, एक्सप्लोर करता हूँ प्रोजेक्ट कलर को और एक्सप्लोर में आते हैं तो देखता हूँ ये वाला नहीं सही नहीं है, मॉडर्न बिजनेस भी देखता हूँ नीचे, नहीं ये भी सही नहीं, मॉडर्न बिजनेस में ये वाला नहीं, स्लीक एंड कूल नहीं, ये तो और गंदा लग रहा है, चलो ये भी सही नहीं है। नीचे आते हैं, ये भी सही नहीं है, टेक फ्यूचर नहीं यार, ये भी सही नहीं है, टेक एआई भी सही नहीं है, छोड़ो इसको जाने दो। एक काम करते हैं, हम लोग खुद का प्राइमरी कलर और ये सारा डिफाइन करते हैं। प्राइमरी कलर मतलब एक तरह जो आपका ऐप बार का कलर होगा वो ज़्यादातर हम लोग वाइट रखेंगे, मैं डार्क थीम नहीं रखूँगा तो डार्क थीम यहाँ से बंद कर देता हूँ। प्राइमरी कलर में हम लोग क्या करेंगे, नॉर्मल सा कलर रखेंगे, मतलब जो हल्का सा हो, ठीक है। जहाँ पे बटन के लिए भी प्राइमरी कलर रख सकते हैं हम लोग, तो बटन्स और इन सब चीज़ों के लिए हम लोग प्राइमरी कलर इसी को रखते हैं, लेकिन इसको थोड़ा सा हल्का सा मैं कम कर देता हूँ, जैसे मान लो ये वाला, ठीक है, यूज़ कलर करते हैं। और सेकेंडरी में मैं जो ये वाला कलर है आपका, इसको मैं वापस ले लेता हूँ प्राइमरी कलर वाला जो था हमारा, ठीक है। ये सेकेंडरी होगा, टर्शरी भी होगा सेम हमारा, प्राइमरी टेक्स्ट में ये वाला कलर रहेगा सेकेंडरी टेक्स्ट में, ठीक है। Primary background and secondary background, primary background को हल्का सा ये कैसा है, मतलब हल्का सा ग्रे है, ठीक, और ये सेकेंडरी बैकग्राउंड जो है हमारा वो पूरा वाइट है। तो एक काम करते हैं, इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ और इसमें कर देता हूँ इसको पेस्ट, ठीक है, यूज़ कलर करते हैं और इस प्राइमरी बैकग्राउंड में पूरा कर देता हूँ वाइट, ठीक है। ये आपका वाइट हो गया है प्राइमरी बैकग्राउंड। एरर का कलर जो है इसको मैं पूरा रेड करूँगा क्योंकि एरर ऑब्वियस से रेड होना चाहिए पूरा, तो ये रेड कलर में हो गया। एक्शन कलर ठीक है, ये सही है।
और क्या करना है हमें, और भी कुछ चेंजेस करने। टर्सरी में मैं सोच रहा हूँ कि ये कर दूँ, टर्सरी कलर के लिए ये सही है। जहाँ पे मान लो हमारे पास कुछ इवेंट्स दिखाने हो गए तो वहाँ पे मैं बटन में ये वाला कलर रखूँगा तो काफ़ी अच्छा लगेगा ये, ठीक। टाइपोग्राफी में थोड़ा चेंज करते हैं। टाइपोग्राफी में प्राइमरी फॉन्ट जो है हमारा वो आउटफिट है, तो इसको मैं थोड़ा चेंज करता हूँ। ओपन सेंस, ओपन सांस अगर कर दूंगा, सेंस का जो दिया वो सही नहीं लगेगा। पॉपिंस, हाँ ठीक है, पॉपिंस ठीक है। मोनोटाइप देखो है क्या यहाँ पे, मोनोटाइप नहीं, मोनोटाइप है नहीं यहाँ पे, देखता हूँ नीचे आके, मोनोटाइप कॉर्सिविया नहीं है। चलो कोई बात नहीं, इसको हम लोग मेक रिस्पॉन्सिव कर देते हैं। हाँ एक चीज़ आप ध्यान रखना कि ये सिर्फ मैं वेब के ऊपर कर रहा हूँ, मैं टैबलेट के लिए नहीं बना रहा, मैं मोबाइल के लिए नहीं बना रहा हूँ, सिर्फ वेब के लिए बना रहा हूँ, ठीक है। तो हम लोग सीधे वेब पे सीधे फोकस करते हैं सबसे पहले। चलो अब हम लोग इसको करते हैं शुरू। हमारे पास प्राइमरी बैकग्राउंड का कलर आ गया, बटन का कलर आ गया हमारे पास, टर्सरी कलर आ गया, ठीक है, सब कुछ सही है। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो सबसे पहले हमें जब वेब के अंदर हम लोग डिज़ाइन कर रहे हैं तो सबसे पहले हमें क्या करना होता है कि हमें साइड बार रखना होता है, क्योंकि आपने देखा होगा सभी वेब ऐप्स में साइड बार में जो हमारा मतलब ड्रावर होता है ना, वो यहाँ पे फिक्स होता है। आपने कब कोई भी वेब ऐप देखोगे आप तो यहाँ पे ड्रावर फिक्स होता है आपका। तो उस चीज़ को पहले बनाते हैं। तो उस चीज़ को बनाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, एक ये तो कॉलम रखा हुआ है आपका, ठीक है, ये कॉलम है और कॉलम को मैं फिर से यहाँ पे रख देता हूँ। चलो एक मिनट रुक जाओ, इसको मैं यहाँ पे, सॉरी ऐसे नहीं, इसको पहले मैं कॉलम रखूँ इसके अंदर, ठीक है। तो ये कॉलम आपका पहले से रहता ही है। अब क्या करना होगा हमें, इस कॉलम के अंदर हमें रखना होगा एक रो। रो मैं क्यों रख रहा हूँ, क्योंकि हमारे पास यहाँ पे साइड बार में ऐसे रहेगा, ठीक है, ये साइड बार में इधर रहेगा जो हमारा नेविगेशन बार होगा। जैसे मान लो मैं यहाँ पे अगर रो रखता हूँ, दिखा देता हूँ रो रख के एक बार यहाँ, सॉरी मैं इसको एक मिनट, कॉलम रखते हैं इसको और यहाँ पे रखता हूँ रो। इस रो को अगर मैं एक्सपेंड करूँ तो ये देखो आपका एक्सपेंड हो गया। और रो क्या करता है, वो हॉरिजॉन्टल अलाइन करता है सभी चीज़ों को। तो हमें इसको रख देना है कुछ इस टाइप से और इसको कर देता हूँ नीचे, ठीक है। इसको जब नीचे करूँगा यहाँ पे और इसको इधर कर दूँगा तो ये हमारा एक तरह से साइड बार की तरह काम करेगा ये, ठीक। जब ये साइड बार का साइड बार की तरह काम करेगा तो इसको मैं अगर चाहूँ तो एक डुप्लीकेट करके मैं जो मेन कंटेंट होगा वो हमारा इस साइड में आ जाएगा, ठीक। मैं जो हमारा मेन कंटेंट होगा मैं दिखा देता हूँ एक बार करके आपको। जैसे मान लो इसको मैं पैडिंग दे देता हूँ, देखो ये चीज़ देखो आप, ठीक है। तो एक कंटेंट हमारा ये साइड बार में हो जाएगा और एक बीच वाला कंटेंट हो जाएगा, ठीक। तो इसी को हम लोग बनाते हैं सबसे पहले। तो साइड बार हमारा जो मेन चीज़ है उसी को बनाएंगे। तो साइड बार में ये है और साइड बार को आपको क्या करना होगा, थोड़ा सा मैं साइज बड़ा करता हूँ और कंटेनर में आते हैं यहाँ पे।
जो आपकी इसकी विड्थ है उसको परसेंटेज में डालना होगा। एक चीज़ अभी मैं डिज़ाइन करना शुरू नहीं किया था, तो एक चीज़ मैं आपको यहाँ पर क्लियर कर दूँ, अगर आप वेब के ऊपर डिज़ाइन कर रहे हो और आप लेआउट एलिमेंट्स का इस्तेमाल करते हो, जैसे आपका कंटेनर हो गया, कार्ड हो गया, या तो फिर ऐसी कोई एलिमेंट्स जहाँ पे आपको हाइट और विड्थ देनी है, तो वहाँ पे आपको परसेंटेज यूज़ करना होगा। वो इसलिए क्योंकि परसेंटेज क्या करता है, वो आपके साइज, जो स्क्रीन साइज होती है उसके अकॉर्डिंग चेंज करता रहता है, ठीक है। लेकिन अगर आप पिक्सल कर दोगे, जो पी एक्स वाला यहाँ पे ऑप्शन है ना, ये वाला जो ऑप्शन है, सॉरी ये वाला जो पी एक्स लिखा हुआ है, अगर इसको कर दोगे तो वो एक फिक्स साइज रहेगी, मतलब आपका स्क्रीन चाहे छोटा हो चाहे बड़ा हो, वो साइज अपना मेंटेन करके रखेगा, ठीक है। तो हमेशा ध्यान रखना, जब भी आप वेब के ऊपर डिज़ाइन कर रहे हो तो हमेशा परसेंटेज चूज़ करना यहाँ से। मान लो इसको मैं कर देता हूँ दो परसेंट, तो बहुत छोटा हो जाएगा, कोई बात नहीं, इसको हम लोग थोड़ा सा और बड़ा करते हैं। इसको मैं कर देता हूँ फिफ्टीन परसेंट, ठीक है, सही लग रहा है एक तरह से ये। मैं एक बार चेक कर लेता हूँ इसको। मान लो मैं इसको करता हूँ छोटा, यहाँ से देखो अपने आप साइज़ छोटा बड़ा कर रहा है नहीं, ये देखो आप। अगर आप मान लो इसी को पिक्सल में करते हैं ना, अभी दिखाता हूँ, पिक्सल में कर देता हूँ, मान लो इसको हंड्रेड कर दे रहा हूँ, अब देखो ये अपने आप को छोटा बड़ा नहीं कर रहा है, ठीक, ये उतना बड़ा ही रह रहा है। तो इसीलिए मैं रिकमेंड करूँगा हमेशा कि आप हमेशा परसेंटेज इस्तेमाल करना पिक्सल की जगह, ठीक है। ये हो गया आपका। और कंटेनर में अब हम लोग कुछ कंटेंट रखते हैं, तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इसमें रखेंगे कॉलम, क्योंकि हमें वर्टिकली अलाइन करना है सभी चीज़ों को। यहाँ पे आते हैं, फिफ्टीन का देता हूँ इसको पैडिंग सभी साइड से, ये हो गई पैडिंग हमारी, पैडिंग हो गई। और हमें क्या करना होगा, यहाँ पे अब हमारे एलिमेंट्स रखने होंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे रखता हूँ कंटेनर। कंटेनर क्यों रख रहा हूँ कि जैसे मान लो आपका डैशबोर्ड पेज पे यूज़र है तो हाईलाइट हो जाए कि हाँ यूज़र डैशबोर्ड वाले पेज पे है, ठीक है। तो इस पे आता है, इसको थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ। फिर से मैं वही सेम काम करूँगा, जो हमारी विड्थ होगी उसको मैं कर दूँगा परसेंटेज में हंड्रेड, क्योंकि ये फुल जितना भी इसका पेरेंट ने जितनी भी हाइट सॉरी विड्थ दी हुई है उतनी विड्थ ले ले अपना। कंटेनर करते हैं, हाइट क्या करेंगे इसका, हाइट कर देंगे दो परसेंट, थोड़ा सा और बड़ा कर दूँ, काफ़ी छोटा लग रहा था ये। चलो सेवन एट, नहीं नहीं सेवन नहीं आठ, आठ सही है, है ना। चलो ठीक है, ये भी हो गया। थोड़ा सा इसका साइज बड़ा करके, हाँ अब सही है ये। और इसका जो फिल कलर है, अगर मैं इसको प्राइमरी कर दूँ तो कुछ इस तरह से लगेगा, लेकिन ये उतना परफेक्ट लग नहीं रहा है। तो परफेक्शन के लिए हम लोग क्या करेंगे, थोड़ा सा इसको मैं कर देता हूँ इस वाले कलर में, ठीक है। नहीं इस वाले कलर में नहीं, अगर इस ये तो ज़्यादा गंदा हो जाएगा। चलो ठीक है, ये वाला कलर सही है इसका।
और इसको मैं कर दूंगा बॉर्डर रेडियस टेन का, ठीक है, जैसे कि बटन लगे। थोड़ा सा अगर मैं छोटा कर दूँ इसको तो ये भी सही है, ठीक ना, ये सही है। अब इसको मैं कर देता हूँ, इसके अंदर रखता हूँ एक रो, और रो को भी मैं सभी साइड दे दूँगा टेन की पैडिंग। साइड में आते हैं, ये टेन की पैडिंग हो गई आपकी, ठीक। और इसके अंदर रखेंगे हम लोग क्या, एक आइकॉन, एक आइकॉन रखेंगे। ये आइकॉन आ गया आपका, ये रहेगा हमारा डैशबोर्ड का। डैशबोर्ड करते हैं तो डैशबोर्ड का आपका आइकॉन ये है, इसका कलर आप कर दो प्राइमरी, क्योंकि वाइट दिखेगा इसके ऊपर, इस कलर के ऊपर, ठीक है। वैसे मैं इतना अच्छा डिज़ाइनर हूँ नहीं, अगर आप लोग को ये अच्छा नहीं लग रहा हो ये वाला जो डिज़ाइन है तो आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हो इसको। टेक्स्ट में आते हैं, टेक्स्ट में आने के बाद इसको मैं थोड़ा सा करता हूँ सिक्सटीन, ठीक है। यहाँ से मैंने चूज़ किया हुआ सिक्सटीन कर लेता हूँ। वैसे एक काम और है, इसको बनाने से पहले ना सबको मैं दो दो की हाइट, जो दो दो की ये है आपका, सॉरी जो फॉन्ट साइज है वो मैं बढ़ा देता हूँ दो, सब में दो प्लस कर दूंगा, forty six, thirty eight, thirty four. मैं प्लस इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि थोड़ा मेरे को अच्छा ही लगता नहीं है जब भी छोटा टेक्स्ट होता है तो। तो थर्टी फोर, एक मिनट, थर्टी फोर हो गया, ट्वेंटी सिक्स हो जाएगा, एक मिनट सर मैंने कहीं गलती कर दी मैंने, एक मिनट रुक जाओ, thirty eight, thirty four, twenty six, okay thirty two के बाद ये थर्टी फोर होगा, ये ट्वेंटी सिक्स होगा, अब ये भी ट्वेंटी सिक्स ही होगा, ये हो जाएगा ट्वेंटी फोर, ये हो जाएगा ट्वेंटी, और ये वाला जो नीचे होगा एटीन होगा, और ये हो जाएगा आपका एटीन। वैसे दोनों सिमिलर साइज हो गई हैं। टाइटल स्मॉल, ठीक है, एटीन हो जाएगा, इसको कर देते हैं सिक्सटीन, और उसके बाद नीचे आते हैं, ये रहेगा हमारा कितना था, नीचे आते हैं, ये कितना था आपका सिक्स ट्वेल्व हो गया, ये हो जाएगा फोर्टीन, सिक्सटीन है, ये भी इसको हम लोग सिक्सटीन कर देते हैं, जैसे बॉडी लार्ज बराबर हो जाएगा फिफ्टीन रखो इसको आप, बॉडी स्मॉल थर्टीन कर दो, ठीक है। थोड़े से चेंजेस कर दिया हम लोगों ने फॉन्ट साइज में भी। इसमें आते हैं, इसको कर लेंगे ट्वेंटी हम लोग, ठीक, ये हो गया आपका। और इसको थोड़ा सा इधर कर लेते हैं, लेकिन ज़्यादा हो जाएगा ये। आइटम स्पेस करते हैं ट्वेंटी का, ट्वेंटी नहीं तो फिफ्टीन, हाँ सही है, फिफ्टीन सही है यहाँ पे। ये हो गया आपका, ये डैशबोर्ड है तो इसमें आप कर लो डैशबोर्ड, डैशबोर्ड कर लो इसको आप, ठीक। ये चीज़ हो गई आपकी। अब इसी को आप चाहो तो डुप्लीकेट करते चले जाओ, आइटम स्पेस कर दो इसके बीच में ट्वेंटी का, ट्वेंटी फाइव का सही है, ठीक। ये हो गया आपका डैशबोर्ड हो गया। उसके बाद आइकॉन चेंज करो। अब आते हैं इसमें प्रोडक्ट डालते हैं, प्रोडक्ट।
प्रोडक्ट में हमारे पास कार्ट का ऑप्शन डाल देते हैं, जो कार्ट का सॉरी आइकॉन होता है वो डाल देते हैं। तो ये रहेगा हमारा प्रोडक्ट। प्रोडक्ट करते हैं इसको। और क्या रखेंगे हम लोग यहाँ पे, ऑर्डर लिस्ट रख लेते हैं। लिस्ट ये हो गई हमारी लिस्ट, इसको करेंगे नीचे ऑर्डर लिस्ट हो जाएगा हमारा ये। देन प्रोडक्ट स्टॉक रखना है, प्रोडक्ट स्टॉक, इसको हम लोग कर लेते हैं स्टॉक। स्टॉक हो गया तो ये रख देते हैं यहाँ पे, ठीक। डैशबोर्ड प्रोडक्ट ऑर्डर लिस्ट हो गया, ठीक है, प्रोडक्ट स्टॉक हो गया। और क्या रख सकते हैं हम लोग यहाँ पे, इनबॉक्स रखते हैं, जो चैट्स आएंगे हमारे ऐप्स पे वो यहाँ पे हम लोग एक्सेस कर सकते हैं उन सभी चीज़ों को। तो यहाँ पे रखते हैं इनबॉक्स, इनबॉक्स, ठीक है। यहाँ पे कर लेता हूँ मैसेज का, यहाँ पे आएंगे हो जाएगा हमारा मैसेज, ये चीज़ रहा मैसेज का, ठीक है। डिलीट करता हूँ और जो इसका कंटेनर का कलर है उसको मैं नॉर्मल रखता हूँ। प्राइमरी बैकग्राउंड, एक मिनट, नहीं प्राइमरी नहीं, इसको हम लोग कंटेनर में आते हैं, करते हैं सेकेंडरी, ठीक है। और जो ये टेक्स्ट रखा हुआ है इसको हम लोग कर देंगे क्या, ब्लैक, इसको भी करेंगे ब्लैक। अभी ये सारी चीज़ें मैं डायनेमिकली जनरेट करूँगा तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, मैं अभी सब सही कर देता हूँ इसको। अभी जस्ट मैं आपको दिखा रहा हूँ कि जल्दी जल्दी इसको हम लोग कर लेते हैं, क्योंकि ये आपका थोड़ा सा टाइम टेकिंग होता है। और एक बार ये बन जाएगा तो हम लोग इसको कंपोनेंट में कन्वर्ट कर देंगे, जिससे कि हमें इसको बार बार यूज़ कर बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। एक बार बना लेंगे, बार बार यूज़ करेंगे उसको, ठीक है। तो फिल कलर को भी मैं कर देता हूँ सेकेंडरी, सॉरी सेकेंडरी आ जा भाई, ये रहा। ऑर्डर लिस्ट में आते हैं, टेक्स्ट कलर रखते हैं इसको, आइकॉन हो गया हमारा ब्लैक, इसको भी चेंज करते हैं सेकेंडरी। देन हमारा प्रोडक्ट जो कलर रहेगा, टेक्स्ट कलर, वो हो जाएगा ब्लैक, ये भी हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा ब्लैक, ठीक है। चलो सही है ये। अब कंटेनर के बाद मैं यहाँ पे, चलो इतना चीज़ें सही हैं अभी फ़िलहाल के लिए। और एक डिवाइडर रख देता हूँ मैं बीच में, डिवाइडर इसमें रखते हैं डिवाइडर, ये हो गया हमारा डिवाइडर बीच में। डिवाइडर को कलर दे देता हूँ मैं टर्सरी का, वैसे टर्सरी कलर यहाँ पे सूट नहीं करेगा ज़्यादा, तो इसको चलो ठीक है, ये हो गया। नहीं सारी चीज़ नीचे आते हैं, यहाँ पे रखते हैं कैलेंडर्स, कैलेंडर्स, कैलेंडर होता है, कैलेंडर्स नहीं होते हैं, तो इसको मैं कॉपी करता हूँ, इसका जो आइकॉन है उसको ले लेता हूँ यहाँ से, ठीक है। कैलेंडर्स का आइकॉन हमारे पास ये रहा, ठीक। तो हमारा जो साइड मेन्यू है, साइड बार मेन्यू है, वो तैयार हो गया है। अब करना क्या है हमें इसे कि हम जस्ट इसको कर सकते हैं आपका कन्वर्ट टू कंपोनेंट, और इसको नाम दे देता हूँ मैं साइड बार, मेन्यू, ठीक है, क्रिएट कंपोनेंट करते हैं। तो आपको कुछ इस तरह से यूआई दिखेगी, तो परेशान मत होना। जैसे आप इसको बड़ा करोगे, जैसे मैं मान लीजिए इस पर क्लिक कर देता हूँ, ठीक है, तो अपने आप जो साइज़ थी वो ले लेगा यहाँ से, ठीक है। देखो आपका जो प्रोडक्ट, प्रोडक्ट स्टॉक है वो अंदर चला जा रहा है, तो मतलब थोड़ा सा आपको साइज़ और सही करनी पड़ेगी। जैसे इसको मैं करता हूँ, इधर कर लेता हूँ, ये देखो आपका ये सही है, ठीक। या तो आप एक काम कर लेना, जो ये आपका प्रोडक्ट स्टॉक लिखा हुआ है इसका जो कंटेनर है ना, इसको थोड़ा सा और साइज़ सही कर लेना कि बाद में आपको कोई यूआई में दिक्कत ना हो। ये आपका कंपोनेंट हो गया एक तरह से। तो आप ये देखो दिक्कत लग रही नहीं यहाँ पे, क्योंकि ये सारी चीज़ें अंदर चली गई हैं। तो साइड बार मेन्यू को थोड़ा सा आपको सही करना पड़ेगा। इसमें आते हैं और इसको देखो आप, कंटेनर को थोड़ा सा और बड़ा करना है यहाँ से। ओके, अभी देखो आपका पिक्सल हाइट, हाइट को मैं पहले यहाँ से कर लेता हूँ हंड्रेड परसेंट, ठीक है। और जिसकी विड्थ है उसको थोड़ा सा इंक्रीज़ करता हूँ। होम पेज पे आता हूँ, अभी भी हटाते हैं इसको। अब अब दोबारा यहाँ पे आता हूँ और इसको रख लेता हूँ साइड बार मेन्यू को। अभी भी ये थोड़ा सा अलग लग रहा है ना, तो एक काम करते हैं हम लोग फिर से आएंगे इसमें साइड बार मेन्यू को। तो सही तो चीज़ बना हुआ, फिर भी इशू तो नहीं आना चाहिए इसको ऐसे। हाँ चलो अब सही हो गया। एक्चुअली ये मैंने यहाँ से चूज़ नहीं किया था इसको, थोड़ा सा और छोटा करता हूँ क्योंकि ज़्यादा बड़ा लग रहा है ये, अभी भी ज़्यादा बड़ा है, और हल्का छोटा कर देता हूँ इसको, नहीं ये ज़्यादा अंदर चला जाएगा, ठीक है। चलो ये चीज़ सही हो गई हमारी, ठीक, ये हमारा बन गया है। अब हमें क्या करना है, एक ऊपर भी ऐप बार टाइप का बनाना है। तो हम लोग सीधे जो हमारा ये ऐप बार है ना, ये वाला जो ऐप बार होता है कंपोनेंट के अंदर वाला, उसको नहीं लेंगे हम लोग, यहाँ पे कस्टम ऐप बार बना लेंगे। उसको बनाने के लिए क्या करेंगे हम लोग, जैसे हमने यहाँ पे साइड में रो में ऐड किया था वैसे ही इसको मैं हटा देता हूँ यहाँ से, और इसको मैं कॉलम में ऐड करता हूँ, ठीक है। कॉलम में ऐड कर दूंगा तो ये ऊपर रहेगा सबसे। यहाँ पे आते हैं और इस चीज़ को मैं कर लेता हूँ फुल एक्सपेंड। फुल एक्सपेंड का मतलब जो हमारा विड्थ है उसे कर लेता हूँ हंड्रेड परसेंट, ठीक। और जो हाइट है उसको मैं अगर दो परसेंट करके थोड़ा सा और बड़ा कर दूँ, ठीक, ये हो गया आपका, ये देखो आप, ठीक है। अब क्या करना होगा, सीधे जैसे आपने रो रखा था यहाँ पे वैसे रो रख लो इसको, एक्सपेंड फुल कर दो इसको। एक्सपेंड फुल करने के बाद कमांड एफ करो, साइड बार मेन्यू रखो, ये आपका बन गया, ठीक है। अब यहाँ पे आपको जो आपका ऐप बार होता है उसे बनाना है, तो उसको बनाने के लिए क्या करेंगे हम लोग, यहाँ पे रखेंगे एक रो, ठीक है। और ये जो होगा इसको मैं कर देता हूँ टेन, ठीक। और यहाँ पे आप रख लो एक इमेज जो आपका लोगो का काम करेगा, लोगो का काम करेगा यहाँ पे। और इमेज देखता हूँ हमारे पास कोई अगर एसेट में कोई इमेज होगा तो वो काफ़ी हेल्प कर देगा। जैसे हमारी यहाँ पे इमेज है no code Academy की, इसे अपलोड कर देता हूँ मैं, थोड़ा सा टाइम लेगा तब तक ये। चलो ये हो गया हमारा इमेज अपलोड यहाँ से, ठीक है, इमेज अपलोड हो गया। और क्या करना होगा, हमें साइड में एक यूज़र का अवतार लगाना पड़ेगा ना यहाँ पे, यहाँ मतलब क्लिक करके यूज़र का मेन्यू ओपन हो जाए। तो अवतार लगाने के लिए हम लोग फिर से लेंगे क्या, रैप, आपका रैप ले लेते हैं। उसके बाद इसको रैप को करना है हमें इस साइड, तो मैं बीच में इसको मेन एक्सिस अलाइनमेंट को स्पेस बिटवीन कर दूंगा, जिससे कि ये चीज़ यहाँ पे आ जाए और ये वाली चीज़ यहाँ पे आ जाए, ठीक है। अब इसके अंदर रखेंगे हम लोग सर्कल इमेज, सर्कल इमेज होगी हमारी ये, और सर्कल इमेज जो होगी वो होगी आपकी परसेंटेज में, दो परसेंट काफ़ी छोटा हो जाएगा तो और इसको बड़ा करता हूँ, ठीक है। ये आपका सर्कल इमेज हो गया और ये रैप के अंदर है। तो हम लोग चलते हैं रैप में और साइड में हम लोग रखेंगे नाम, ठीक है, और एक आइकॉन रहेगा जहाँ पे क्लिक करके यूज़र मतलब टूल टिप टाइप का रहेगा वो। टूल टिप मतलब समझते हो आप, जैसे मान लो मैंने यहाँ पे क्लिक किया तो एक छोटा सा ओपन हो जाएगा यहाँ पे बॉक्स की प्रोफाइल सेटिंग ये सारी चीज़ें। तो यहाँ पे मैं रख लेता हूँ क्या, एक टेक्स्ट रखता हूँ, ठीक है, टेक्स्ट रखूँगा। टेक्स्ट के बाद एक और चीज़ रखूँगा यहाँ पे आइकॉन, जैसे ओके इसमें रखेंगे ना हम लोग आइकॉन, आइकॉन रखता हूँ यहाँ पे, ये रहा हमारा आइकॉन। देन देन हमारी जो स्पेसिंग रहेगी टेन कर दूंगा इसको, क्रॉस एक्सिस अलाइनमेंट सेंटर रहेगा, ठीक है, जिससे कि बीच में आ जाए। इसको फोर्टीन हटा के इसको मैं कर देता हूँ सिक्सटीन, और जैसे यहाँ पे मैं अपना नाम लिख देता हूँ, जैसे श्रेयांश हो गया, ठीक है, श्रेयांश हो गया। और जो ये आइकॉन रहेगा आप चाहो तो इसको हटा भी सकते हो, ठीक है। वैसे एक काम करते हैं, गंदा लगेगा ये तो हटा ही देता हूँ इसको, ठीक है, है ना। चलो इसको हटा दिया क्योंकि वहाँ पे वो सही चीज़ लग नहीं रही थी मेरे को। और क्या करेंगे यहाँ पे हम लोग रैप के अंदर रखते हैं आइकॉन, पहले तो आइकॉन हटाना नहीं चाहिए था। और इसको मैं कर देता हूँ इस साइड रैप के, ये आइकॉन है, इसको रखूँगा थर्टी। ये रहेगा नोटिफिकेशन का बेल आइकॉन रहेगा हमारा ये, और इसके इसका जो कलर रहेगा वो प्राइमरी कलर रहेगा, ठीक है। ये हो गया प्राइमरी कलर में हमारा आइकॉन हो गया है, ठीक। जो इसका स्पेसिंग है मैं कर देता हूँ ट्वेंटी, ट्वेंटी स्पेसिंग हो गई। और क्या कर सकते हैं हम लोग यहाँ पे, एक और आइकॉन डाल सकते हैं जो होगा आपका सेटिंग का, सेटिंग। एक और आइकॉन डालते हैं जो होगा इनबॉक्स का, इनबॉक्स मतलब मैसेज का कर देता हूँ, मैसेज।
ठीक है। तो ये तीन आपके आइकॉन्स हो गए, जैसे सेटिंग हो गया, इनबॉक्स हो गया और ये नोटिफिकेशन का हो गया। अब हमें बीच में डालना है एक सर्च फील्ड। टेक्स्ट फील्ड डालने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे रखेंगे एक कंटेनर, कंटेनर रखेंगे बीच में। इसको उठा के लेके आता हूँ इधर, थोड़ा सा बड़ा रखते हैं इसको। ये है हमारा कंटेनर। कंटेनर को रखेंगे हम लोग प्राइमरी बैकग्राउंड, जिससे कि हल्का सा वाइट लगेगा ये। और इसको हम लोग बॉर्डर रेडियस देते हैं 15 का, ठीक है। ये देखो आप, मैं अगर इसको बड़ा करूँगा तो एक थोड़ा सा इस टाइप में लगेगा। और जो इसका हाइट है उसको मैं परसेंटेज में दे के कर देता हूँ 3 4 5 6, 6 सही है, है ना। चलो 6 सही लग रहा है। और जो बॉर्डर कलर है इसका ना, उसको हल्का सा, ये काफ़ी गंदा लगेगा, इसको ऐसे नहीं करते हैं, रुक जाओ, एक बॉर्डर कलर बनाता हूँ यहाँ पे कस्टम कलर में जाके इस पर क्लिक करता हूँ। ये रहेगा हमारा बॉर्डर कलर रहेगा, ठीक है। सी ओ एल ओ आर करते हैं, रीनेम करते हैं इसको। यहाँ पे आएंगे और जो बॉर्डर कलर रहेगा वो हमारा वो हल्का सा ग्रे रहेगा, ठीक है। यूज़ कलर करते हैं इसको। इसमें आते हैं, कंटेनर में आएंगे और फिर से हमें बॉर्डर कलर देते हैं। ये रहा बॉर्डर कलर, चलो ये देखो सही लग रहा है ना। अब इसके अंदर रखते हैं हम लोग एक रो, ठीक है। ये रो हो गई हमारी। अब इस रो को हम लोग करेंगे 5 की पैडिंग सभी साइड से। उसके बाद इसके अंदर रखेंगे हम लोग टेक्स्ट फील्ड रखेंगे। ये टेक्स्ट फील्ड हो गई। इसका एक्सपेंशन मैं बंद करूँगा सबसे पहले तो, जो इसकी विड्थ होगी परसेंटेज में दे दूँगा 10 की, और जो इसका एक्सपेंशन है उसे बंद कर दूँगा। थोड़ा सा और बड़ा करता हूँ इसको, 10 21 23, ठीक है। और इसके अंदर रखेंगे एक आइकॉन बटन। आइकॉन बटन हो गई हमारी ये। और जो इसका बटन साइज है उसको 2 नहीं, थोड़ा सा बड़ा, 3 सही है। बॉर्डर रेडियस कम करेंगे कि ये थोड़ा सा स्क्वायर लगे यहाँ पे, स्क्वायर, चलो सही है ये भी आपका। और इसको थोड़ा सा कर देंगे इस साइड में। और इसका जो बीच में होगा आइकॉन वो होगा सर्च का, तो ये आइकॉन हो जाएगा जिसका बॉर्डर कलर नहीं सॉरी फिल कलर जो होगा वो प्राइमरी ये चीज़ रहेगा। और ये वाला जो रहेगा आइकॉन कलर वो रहेगा आपका वाइट में, ठीक है। अब आते हैं इस पे टेक्स्ट फील्ड पे आते हैं। इसका जो आउटलाइन है उसको बंद कर देते हैं, नन कर देंगे, नन कर देंगे यहाँ से। उसके बाद सबसे पहले इसका पैडिंग बंद करूँ। पैडिंग बंद करने के बाद नीचे आएंगे, content padding 10, bottom padding 10, ऊपर से पैडिंग 10 और राइट की पैडिंग 10 कर देते हैं। थोड़ा सा विड्थ भी बढ़ाएंगे इसका, विड्थ बढ़ा देता हूँ यहाँ से, ठीक है, सही है। यहाँ लेबल ये हटा के मैं हिंट में रख देता हूँ, सर्च मी कर देता हूँ, ठीक है। और इसका एक हम लोग लीडिंग आइकॉन भी डाल देते हैं। आइकॉन प्रॉपर्टीज़ पे आते हैं, लीडिंग आइकॉन भी डाल देते हैं सर्च, ठीक है, सही लग रहा है ना ये। और अब इसी चीज़ को मैं कर दूंगा क्या, कंपोनेंट क्रिएट कर दूंगा, इसका ऐप बार कस्टम कर देता हूँ, ठीक है, क्रिएट कंपोनेंट। अब इसको जैसे आप बड़ा करोगे, जैसे मान लो इस पर क्लिक करके बड़ा कर देता हूँ, ठीक है, तो ये आपका बन गया है। तो इसको बार बार आपको बनाने की ज़रूरत नहीं है, एक बार बन गया, ये सभी जगह यूज़ हो सकता है, ठीक है। चलो अब जो हमारी मेन चीज़ है उसको बनाते हैं। जैसे हमने ये चीज़ बना लिया, ये चीज़ बना लिया, अब हमें इसको चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। अब आते हैं अपने असली कंटेंट पे जो यहाँ पे ब्लैंक स्क्रीन पे बनेगा।
अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और इसको डिज़ाइन करना शुरू करते हैं हम लोग। तो एक चीज़ मैं यहाँ पे नोटिस कर रहा था कि ये जो कलर है ना वो काफ़ी मतलब मैच नहीं कर रहा है। जैसे देखो यहाँ पे बीच में वाइट है, ऊपर हल्का सा ग्रे है। तो एक काम करते हैं ना, जो हमारा बैकग्राउंड कलर है उसको हम लोग चेंज करते हैं। तो यहाँ पे आऊँगा फिर से मैं, तो जो एक कलर है प्राइमरी बैकग्राउंड वाला जो प्योर वाइट है उसको मैं ये वाला रख देता हूँ, ठीक है। इसको मैं कॉपी करता हूँ और जैसे पहले था वैसे ही रख देता हूँ क्योंकि वो ज़्यादा सही लग रहा था। तो इस पर मैं करता हूँ पेस्ट, यूज़ कलर करते हैं और सेकेंडरी बैकग्राउंड को मैं पूरा कर देता हूँ वाइट, ठीक है। अब देखो थोड़ा सा सही लग रहा है ना, मतलब इधर से वाइट हो गया और बीच में हल्का सा ग्रे हो गया है, ठीक। ये हो गया आपका। और ये जो पेज है हमारा वो डैशबोर्ड का पेज है, तो मैं सबसे पहले इसको चेंज कर दूँ, यहाँ से डैशबोर्ड लिख देता हूँ। ये होगा हमारा डैशबोर्ड, ठीक। ये हो गया आपका डैशबोर्ड। और पेज टाइटल क्या देना है हमें, डैशबोर्ड देना है, डैशबोर्ड, ठीक है। पेज टाइटल हो गया। और यहाँ पे मैं फोल्डर क्रिएट कर लेता हूँ डैशबोर्ड नाम से, और इस वाले डैशबोर्ड वाले पेज को उठा के रख दूंगा डैशबोर्ड में, ठीक है। और यहाँ पे मैं रख लेता हूँ यूटिलिटी का एक फोल्डर और यूटिलिटी, ठीक है। क्रिएट फोल्डर करते हैं। इसके अंदर हमारा रहेगा side bar menu, app custom, app bar custom वाला, ठीक है। इससे क्या होगा, थोड़ा अलग-अलग लग जाएगा ना, मतलब अलग-अलग चीज़ें अरेंज रहेंगी तो पता चल जाएगा कौन सी चीज़ कहाँ पे रखी हुई है। और जो पेजेस है मैं इसको हटा देता हूँ यहाँ से, ठीक है। चलो ये हो गया। अब इसको हम थोड़ा पब्लिश करके देखते हैं कि कैसा दिखता है ये। तो पब्लिश करने के लिए सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक करना है। थोड़ा सा टाइम लगेगा बिल्ड होने में ये। चलो जब तक बिल्ड होता है तब तक हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे मेरे को एक ग्राफ दिखाना था, ठीक है। तो यहाँ पे सारी चीज़ डिज़ाइन करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एक कॉलम रखना है, क्योंकि हम सारी चीज़ वर्टिकली रखेंगे, मतलब वर्टिकल साइड में रखेंगे सारी चीज़ें। तो यहाँ पे मैं इसको थोड़ा दे दूँ पैडिंग, 10 की पैडिंग दे देता हूँ इसको, और इसको कर दूँगा फुल एक्सपेंड, ठीक है। फुल एक्सपेंड हो गया। अब इसको मैं रखना है यहाँ पे टेक्स्ट, टेक्स्ट कहाँ रहेगा, ये वाला एकदम साइड में रहेगा। और जिसकी साइज़ रहेगी वो रहेगी अराउंड 18, नहीं 18 तो काफ़ी छोटा लगेगा यहाँ पे। चलो 24 की साइज़ है, इसको करता हूँ डैशबोर्ड।
ठीक, ये हो गया डैशबोर्ड आपका। उसके बाद एक कंटेनर रखूँगा, कंटेनर को करूँगा फुल एक्सपेंड, मतलब जो विड्थ है उसको फुल एक्सपेंड कर दूंगा, मतलब हंड्रेड कर दूंगा, ठीक है। और जो इसकी हाइट है परसेंटेज में थोड़ा सा मैं चेंज करता हूँ, यहाँ पे नीचे आते हैं और नीचे आते हैं इसको लेके, इतना सही है वैसे, यहाँ तक नहीं, चलो ठीक है, इतना सही है। ये बॉर्डर रेडियस दे देता हूँ इसका अराउंड टेन का, टेन नहीं तो फिफ्टीन रख देता हूँ बॉर्डर रेडियस। ये देखो आपका बॉर्डर रेडियस फिफ्टीन हो गया। और जो कॉलम के अंदर की स्पेसिंग है ना उसको मैं कर देता हूँ ट्वेंटी, जिससे कि इस वाले में और इस वाले में स्पेस आ जाएगा, ठीक है। ये बहुत सही चीज़ है कि अगर आप कॉलम में स्पेसिंग दे देते हो, यहाँ पे आइटम स्पेस कर देते हो, तो आपको बार-बार पैडिंग देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वो अपने आप कॉलम के अंदर स्पेस डाल देगा, ठीक है। चलो ये हो गया आपका। अब हमें यहाँ पे रखना है ग्राफ। तो पहली बात तो मैं यहाँ पे रखूँगा कॉलम और इस कॉलम को दे दूँगा पैडिंग टेन की, ठीक है। देन एक यहाँ पे रखूँगा क्या, रो, और रो के अंदर रहेगा एक टेक्स्ट रहेगा, और ये टेक्स्ट की साइज़ रहेगी वो कम रहेगी एटीन, ठीक है। और यहाँ पे रखते हैं रेवेन्यू, ठीक, ये रेवेन्यू हो गया हमारा, रेवेन्यू हो गया। और थोड़ा सा इसको मैं सोच रहा हूँ कि पैडिंग बढ़ा दूँ इसका, हाँ सही है, थोड़ा साइड में लग भी रहा है। और जो इसका कंटेनर है ना, इसको मैं क्लिप कंटेंट ऑन कर देता हूँ, जिससे कि कोई भी चीज़ से बाहर ना जाए। चलो रेवेन्यू हो गया हमारा और क्लिप कंटेंट हमने ऑन कर लिया। अभी हमें रखना है यहाँ पे चार्ट, चार्ट रखना है, तो ये रहा चार्ट हमारा। इसको फुल एक्सपेंड कर देता हूँ यहाँ से, और जिसकी विड्थ है उसको भी चेंज कर देता हूँ, विड्थ कर देता हूँ यहाँ से हंड्रेड, ठीक है। हाइट हंड्रेड रहेगी। और क्या करना है हमें यहाँ से पैडिंग देना है, पैडिंग दे देता हूँ टेन की पैडिंग हो जाएगी हमारी। नीचे आते हैं, सो ग्रिड, अगर आपको ग्रिड दिखानी है तो ग्रिड दिखा सकते हो। वैसे देखो ये अभी आपका यहाँ पे एक एरर आएगा क्योंकि हमारे पास कोई डाटा दिया नहीं है यहाँ पे, ठीक है। तो हम लोग एक काम करते हैं, यहाँ पे हम लोग एक कांस्टेंट बना लेते हैं, मतलब सिंपली अभी डाटा देने के लिए और कुछ नहीं है। तो कांस्टेंट बनाएंगे, ऐड ऐप कांस्टेंट करते हैं, यहाँ पे दे देते हैं हम लोग मंथ नेम, ठीक है। ये हमारा स्ट्रिंग में रहेगा, लिस्ट ऑफ स्ट्रिंग रहेगा। क्रिएट करते हैं इसको, अर्निंग, ठीक है। ये रेवेन्यू होगा, डबल में होगा, ये भी लिस्ट में होगा। इसमें आते हैं, ऐड आइटम करते हैं यहाँ से मंथ नेम में, मंथ नेम में करते हैं जैन, फेब, मार्च, मार्च, अप्रैल। वैसे थोड़ा टाइम ले रहा है ये लोड होने में।
चलो मार्च, अप्रैल, मई, जून, यहाँ पे हमको ऐड करना पड़ रहा है तभी जाके रिफ्रेश हो रहा है। जून, जुलाई, कोई बात नहीं, थोड़ा सा एरर होगा इसका। जून जुलाई हो गया। यहाँ पे रखेंगे अगस्त, A U G U S T, अगस्त हो गया, ठीक है। सितंबर, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर को या नो भी लिख देता हूँ, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, ठीक है, ये हो गया। और पहली जो हमारी सेल हुई है मान लो 98 पॉइंट कितने की हुई है, ये हुई है 82 की, और कुछ भी रख देते हैं 48, और ये सारी चीज़ें जो है थाउजेंड्स के अंदर है, ठीक है। 75, 24, 89, 32, हटा देते हैं इसको, यहाँ पे रख देता हूँ 98, और ये हो जाएगा हमारा 10, ठीक है, ये हो गया आपका। चलो यहाँ पे आते हैं, फिर से वो कांस्टेंट में आते हैं। यहाँ पे कुछ एरर दिखा रहा है, line constant month name has no value set. क्यों, वैल्यू तो हमने ऐड किया, ओहो इसने वैल्यू लिया नहीं यार। जैन, फेब, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, A U G U S T, अगस्त हो गया, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, नवंबर एंड दिसंबर, ठीक है, दिसंबर कर देते हैं इसको, दिसंबर हो गया, ठीक। हमारे पास वैल्यू भी आ गई यहाँ पे। अब इसमें आते हैं और इसको हम लोग करते हैं सेव। सेव हो गया। अब इसमें चार्ट में आके क्या करेंगे हम लोग, डाटा सोर्स ले लेते हैं नंबर लिस्ट से, जो एक्स डाटा होगा, मतलब जो नीचे वाला डाटा होगा, मतलब ये वाला जो डाटा होगा इधर का हॉरिजॉन्टल में, मतलब इस साइड वाला, ठीक है। माउस का माउस देखो आप, इस साइड वाला जो डाटा होगा वो क्या रहेगा, हमारे एक्स डाटा है। तो एक्स डाटा में क्या रखेंगे, नीचे मंथ का नाम रखेंगे, ठीक है। तो कांस्टेंट में आते हैं, नीचे यहाँ पे कांस्टेंट दिया होगा, ठीक है, ये रहा कांस्टेंट, ये मंथ का नेम रखेंगे, कंफर्म करते हैं इसको। और वाई डाटा में क्या रखेंगे हम लोग, कांस्टेंट में आते हैं रेवेन्यू, ठीक है। At least one of your data set is type string, okay. Map list item, कोई बात नहीं, आइटम इन लिस्ट हो गया।
जरा देखते हैं इसमें और क्या इशू आ रहा है। इसमें सही है सब कुछ, तो कोई दिक्कत तो है नहीं इसमें। आइटम इन लिस्ट है, सही है, no further change. Confirm warning, at least one of your data is set is to be string, ensure that that will be able to parse your data into number और डेट टाइम फॉर्मेट। कोई बात नहीं, आप रख लो जैसा रखना है आपको। एक्स प्रॉपर्टीज की टाइटल क्या डालनी है वो डाल सकते हो यहाँ से आप, जैसे मंथ नेम कर दो इसको, ठीक है। आप यहाँ पे वाई की प्रॉपर्टीज़ डाल सकते हो, जैसे वाई की प्रॉपर्टीज़ डाल देता हूँ मैं यहाँ पे रेवेन्यू, ठीक, ये हो गया। लेबल्स अगर आपको शो कराने हैं तो आप यहाँ पे शो करा सकते हो। और यहाँ पे कई सारी चीज़ें हैं इसकी, मैं दिखा देता हूँ। सबसे पहले जो आपको ये thirty two, forty, fifty, sixty, seventy, eighty दिख रहा है, इसको भी आप चेंज कर सकते हो। यहाँ पे जब ऊपर में आओगे तो ऊपर में आने के बाद आप देखोगे यहाँ पे एक आपको यहाँ पे मिलेगा मिनिमम एक्सिस, एक्स एक्सिस और मिनिमम वाई एक्सिस। तो मान लो मिनिमम वाई एक्सिस कितना रखेंगे हम लोग, मान लो रख देते हैं हम लोग यहाँ पे 50, ठीक है। और मैक्स वाई एक्सिस कितना रखेंगे, 100। तो ये देखो आपका सीधे 3.2 दिखा रहा है और वहाँ पे ऊपर 10 दिखा रहा है, है ना। और यहाँ पे अगर आप इसका लेबल इंटरवल चेंज करोगे देखो तो कोई अंतर नहीं पड़ रहा है। ऊपर आते हैं दोबारा चार्ट के अंदर, मैक्स कितना रखना है हमें, मान लो मैक्स रखना है 100, ठीक है। और मिनिमम कितना शुरू करना है हमें, 50 से शुरू करना है, मैं मिनिमम वाई 50 से शुरू करना है, तो ये रहा 50 आपका, ऊपर रहेगा 100, ठीक है। यहाँ पे आ जाओ, और जो इंटरवल रहेगा अगर आप रखते हो 20 का तो यहाँ पे 20 20 वाइज चेंज होता रहेगा। इससे अच्छा है कि आप इसको अगर 10 का रख दोगे तो बहुत ज़्यादा क्लस्टर हो जाएगा एक दूसरे में। तो इसको थोड़ा सा और चेंज करते हैं, 11 का नहीं, हम लोग इसको रखते हैं अराउंड 20 का, ठीक है। 20 का इंटरवल रहेगा ये, 20 कर देते हैं इसको, जिससे 50, 60, 80, 100। जैसे अभी ये सही दिखा नहीं रहा है जितने जैसे मैं चाह रहा हूँ दिखाना, कोई बात नहीं, इसको हम लोग जैसे है वैसे रहने देते हैं। हमने 30 का इंटरवल डाला है, ठीक है। रेवेन्यू भी हो गया। लेबल फॉर्मेट टाइप क्या है, नंबर्स नहीं रखना है हमें, डिफ़ॉल्ट ही रहने देते हैं। फॉन्ट साइज इसकी रखते हैं हम लोग यहाँ पे, थोड़ा सा बढ़ाते हैं फॉन्ट साइज, ठीक है, ये हो गया। और इसे मिनिमम आप Y axis sorry X axis भी रख सकते हो। यहाँ पे अगर आपको लेजेंड शो कराने तो आप लेजेंड शो करा सकते हो यहाँ से, ठीक है। इनेबल टूल टिप कर सकते हो यहाँ पे आप, टूल टिप का जो बैकग्राउंड है इसको कर दो प्राइमरी, ठीक है। अगर बॉर्डर्स भी शो कराने हैं आपको तो यहाँ पे बॉर्डर्स भी आप शो करा सकते हो इजीली। और जो इसका रेवेन्यू लिखा हुआ है ना, मैं कर देता हूँ इसको रेवेन्यू।
इन के, ठीक है, इन थाउजेंड्स कर देता हूँ। पता है इसमें जो ग्राफ है ना FlutterFlow का, वो बहुत ज़्यादा कस्टमाइजेबल नहीं है, ठीक है। तो आप रिकमेंड करना कि मतलब आप अपने से एक बार बना लेना, ठीक है, इसको, क्योंकि इतना अच्छा ज़्यादा कस्टमाइजेशन है नहीं इसमें, तो ये थोड़ा उतना प्यारा नहीं बनेगा जितना आप चाह रहे हो। तो एक बार आप इसको अपने से बनाना, ठीक है, मतलब कस्टम विजेट का इस्तेमाल करके बनाना तो ज़्यादा सही बनेगा। चलो ये हो गया हमारा। अब आगे बढ़ते हैं, थोड़ा रेवेन्यू में भी थोड़ा सही स्पेस दे देता हूँ बीच बीच में, इसमें 20 का स्पेस हो जाएगा। थोड़ा सा साइज अगर मैं इसको बढ़ा दूँ, वैसे मैंने इसमें भी पैडिंग दी हुई है ना, इसकी पैडिंग मैं हटा देता हूँ, ठीक है। अब चलो ये सही है। और इसका जो बॉर्डर था ना, वो बॉर्डर भी हटा दूँ तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा ये। सो बॉर्डर्स हटा देता हूँ यहाँ से, ठीक है। चलो ये सही लग रहा है, ये हमारा ग्राफ हो गया है। अब नीचे आते हैं, नीचे क्या क्या डालना है हमें उस पर एक बार हम लोग फिर से इसको बिल्ड करते हैं। एक तो मैंने बिल्ड कर लिया था, अब दोबारा इसको बिल्ड करते हैं। उसके बाद जैसे ही बिल्ड हो जाएगा हम लोग इसको विजिट करेंगे कि कैसी हमारी वेबसाइट लग रही है, ठीक है। थोड़ा नीचे आता हूँ, जब तक वो बिल्ड होता है तब तक मैं दूसरी चीज़ पे बढ़ते हैं। यहाँ पे इसको अगर मैं थोड़ा छोटा कर दूँ, लेकिन ये सही लगेगा नहीं, बड़ा ही सही है, ठीक है। चलो ये हो गया। अब नीचे हमें तीन चीज़ और रखनी है, जैसे जहाँ पे हमें कस्टमर दिखाना है, फीचर्ड प्रोडक्ट दिख-, प्रोडक्ट दिखाना है और एक सेल्स का एनालिटिक्स दिखाना है, ठीक है। तो इसको बनाते हैं हम लोग। सबसे पहले हमें क्या रखना होगा, एक रो रखना होगा यहाँ पे, ठीक है। रो हो गया, रो के अंदर क्या रखेंगे हम लोग, कंटेनर, और इस कंटेनर को हम लोग कर देंगे फुल एक्सपेंड, ठीक है। एक्सपेंड हो गया तो हमें विड्थ देने की ज़रूरत है नहीं, हाइट देना होगा। तो हाइट थोड़ा सा बड़ा करता हूँ मैं, अराउंड 8 9 10 15%, नहीं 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 इतना और थोड़ा सा बड़ा करते हैं इसको। और ऑब्वियसली स्क्रॉलेबल ऑन रहेगा तो कोई दिक्कत नहीं होगी हमें। इतना बड़ा और थोड़ा सा अगर बड़ा कर दूँ, 32 है इसकी, चलो इतना बड़ा सही है, ठीक है। नीचे आते हैं, इतना बड़ा सही है। इसको करता हूँ डुप्लीकेट, 3 डुप्लीकेट करते हैं। और जो रो है ये वाली, इसके अंदर देता हूँ 30 की स्पेसिंग। वैसे 30 की स्पेसिंग कम है और थोड़ा सा स्पेस करता हूँ इसको, 50 की स्पेसिंग दे देते हैं, ठीक है। और जिसको विड्थ है 100% रहेगा कि कभी भी कोई स्क्रीन साइज चेंज हो तो हमें कोई दिक्कत ना हो। 100 कर देते हैं। आपका वेब में भी पब्लिश हो गया। चलो पहले उसको देखते हैं, उसके बाद इसको डिज़ाइन करते हैं, ठीक है। इस पर क्लिक करता हूँ और वेब डिज़ाइन पे चलता हूँ मैं।
ये हमारा कुछ इस तरह से दिखा रहा है और यहाँ पे मंथ नेम में दिखा नहीं रहा सही से, जो हमारा चार्ट है वो बन नहीं रहा है, ठीक है। कोई बात नहीं, हम लोग के पास कोई पहले से डाटा था नहीं, लेकिन सब कुछ सही लग रहा है, सही चल रहा है सब कुछ। देख लेते हैं इसमें भी क्या इशू आ रहा है, क्योंकि हमारे पास कोई डाटा आ तो रहा नहीं है कहीं से, बस हम लोग सिर्फ इसको रखे हुए हैं। तो एक काम करता हूँ, थोड़ा चेंज करता हूँ इसको। इसमें जो है वाई डाटा जो है आपका, वाई डाटा में अगर मैं रख देता हूँ रेवेन्यू, नहीं मंथ नेम रखता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे जो आपका मंथ नेम है, ओके, यहाँ पे ऊपर रखते हैं रेवेन्यू, ठीक है। अब ज़रा चेंज करके देखते हैं कैसा दिखता है ये। थोड़ा सा टाइम लगेगा पब्लिश होने में, जब तक ये पब्लिश होता है तब तक हम लोग अपना ये वाला बनाते हैं। इसमें आएंगे, थोड़ा बॉर्डर रेडियस दे दूंगा इसको मैं, बॉर्डर रेडियस अराउंड टेन का, नहीं टेन का कम है, फिफ्टीन का बॉर्डर रेडियस इस पर, और फिफ्टीन का बॉर्डर रेडियस यहाँ पे भी वन फाइव, और इसको भी वन फाइव कर देते हैं, ठीक है। ये हो गया आपका। उसके बाद कंटेनर के अंदर रखूँगा मैं यहाँ पे कॉलम, यहाँ से देंगे पैडिंग, टेन की पैडिंग दे देता हूँ इसको, और थोड़ा साइज बड़ा करूँ इसका, चलो ठीक है। अब टेन की पैडिंग हो गई और हमें रखना था एक टेक्स्ट रखना है यहाँ पे, तो इसको पेस्ट कर लूँगा। और उसके बाद कस्टमर, मैंने यहाँ पे कॉपी पेस्ट इसलिए किया है क्योंकि यहाँ पे एक तो उ-, उसी के साइज़ का और जैसा हमको फॉन्ट फैमिली चाहिए, थीम स्टाइल चाहिए वैसा है, तो आप सीधे कॉपी पेस्ट कर लो इसको यहाँ से, क्योंकि बार-बार इसको आप फिल करो, मतलब कंपोनेंट्स उठा के रखोगे यहाँ पे, उसके बाद इसको फिल करोगे, कलर चेंज करोगे उसको, तो ज़्यादा सही लगेगा नहीं, तो आप, और टाइम टेकिंग भी होता है वैसे, तो आप सीधे इसको कॉपी पेस्ट कर लिया करना, ठीक है। इसमें आते हैं और यहाँ पे हमें बीच में दिखाना है एक वो, आ, जो आपका होता है पाई चार्ट टाइप का, यहाँ पे रखते हैं। यहाँ पे आते हैं पाई चार्ट में, वैसे चार्ट का ऑप्शन ही है सिर्फ यहाँ पे, तो चार्ट में आएंगे और इसको मैं कर देता हूँ पाई चार्ट, ठीक है। थोड़ा सा साइज जो है छोटा करेंगे, करेंगे यहाँ से, विड्थ जो है उसको फिफ्टीन सेवनटीन परसेंट की, हाइट जो होगी उसको थोड़ा कम करेंगे हाइट को यहाँ से। वैसे ये छोटा तो होगा नहीं ऐसे, लेकिन हम लोग कम काम इस मतलब इसको कम कर सकते हैं यहाँ से, पाई चार्ट रेडियस में कम कर लेते हैं और ठीक है। इसको मैं थोड़ा कर देता हूँ और ऊपर, चलो ये सही हो गया। और जो कॉलम है, कॉलम के अंदर की स्पेसिंग भी दे देते हैं टेन की हम लोग। उसके बाद हमें क्या करना है, यहाँ पे एक और डाटा बनाना होगा कि कितने कस्टमर रिटर्न हो रहे हैं, मतलब रिटर्न पुराने कस्टमर आए हैं, कितने नए कस्टमर हैं। यहाँ पे रखता हूँ पहले एक रो, ठीक है। अब रो के अंदर रखेंगे हम लोग कॉलम, एक ये कॉलम रहेगा, एक दूसरा कॉलम रहेगा, ये दोनों आपस में स्पेस अराउंड पे रहेंगे। और इसको मैं करता हूँ कॉपी, यहाँ पे करता हूँ पेस्ट और यहाँ पे भी कर देता हूँ पेस्ट, ठीक है। अब इस कॉलम के अंदर मैं मैं क्या रखूँगा, एक और टेक्स्ट रखूँगा, ठीक है। इसको करूँगा नीचे और इसकी जो साइज है उसको करूँगा छोटा, अराउंड ट्वेल्व का। ट्वेल्व ज़्यादा छोटा तो नहीं होगा लेकिन सही है, ट्वेल्व ठीक है। यहाँ पे रख देता हूँ न्यू न्यू कस्टमर्स, ठीक है। और जो इसका कॉलम है इसके अंदर दे देता हूँ स्पेस अराउंड फिफ्टीन का, फिफ्टीन का ज़्यादा हो जाएगा, चलो ये सही है, ठीक है। और ये जो होगा इसकी साइज़ बढ़ा देता हूँ मैं एटीन, और यहाँ पे मैं डाल देता हूँ कस्टमर्स का और इसको डुप्लीकेट करूँगा। सेम चीज़ हमको यहाँ पे भी करना पड़ेगा, रिटर्न कस्टमर्स, ठीक है। अब यहाँ पे हमें डाटा भी डालना है, तो डाटा के लिए हम लोग वही फिर से डाटा सोर्स ले लेंगे अपना। सिंगल वैल्यू अगर करेंगे तो सिंगल वैल्यू सिर्फ आएगा यहाँ पे। तो एक काम करते हैं, नंबर लिस्ट ले लेते हैं और लेजेंड लेबल्स हमें देना होगा यहाँ पे। तो एक काम करता हूँ, रुक जाओ, यहाँ से आता हूँ अपने कांस्टेंट में, ठीक है। कांस्टेंट में आते हैं और कांस्टेंट ऐड कर देते हैं न्यू कस्टमर, ठीक है। ये रहेगा हमारा स्ट्रिंग, क्रिएट करते हैं यहाँ पे और डाटा रहेगा हमारा ये चीज़ इंटीजर रहेगी। क्रिएट करते हैं इसको न्यू कस्टमर में, न्यू कस्टमर डाल देता हूँ और डाटा, ठीक है। यहाँ पे आ जाते हैं और देखते हैं नीचे नंबर लिस्ट में लेजेंड लेबल, ओके। कांस्टेंट में आते हैं, ओके। न्यू कस्टमर ये नहीं ले रहा है क्योंकि लिस्ट ऑफ डाटा लेगा, ओके। तो हमें कुछ सही करना पड़ेगा यहाँ पे आके फिर से इसको, चलो कोई बात नहीं, इसको हटाते हैं यहाँ से। जो हमारा मंथ और प्राइस रेवेन्यू का है ना, जो हमने कांस्टेंट क्रिएट किया था उसी को रखते हैं। लेजेंड लेबल्स में क्या करेंगे हम लोग, कांस्टेंट में आएंगे, मंथ नेम कर लेते हैं और सेक्शन वैल्यू क्या रहेगी हमारी, कांस्टेंट में आएंगे रेवेन्यू। वैसे यहाँ पे गलत क्या लिखा है, warning at least one of your data is set type string. तो एक तो स्ट्रिंग है ही, ऐसा तो है नहीं हमारे पास स्ट्रिंग नहीं है। मैप लिस्ट आइटम करते हैं यहाँ पे, item in list, obviously item in list तो हमारे पास स्ट्रिंग ही है।
ओके, यहाँ पे ठीक है, ये हो गया रेवेन्यू। रेवेन्यू को हम लोग क्या करेंगे, मैप लिस्ट आइटम करते हैं, नहीं सॉर्ट लिस्ट आइटम नहीं कर सकते, item in list number format confirm करते हैं, ठीक है। अभी भी ये कोई दिक्कत आ रही है इसको। नंबर लिस्ट हो गया, सिंगल वैल्यू हो गया, फिर ये तो ऑब्वियस से ये तो एक स्ट्रिंग तो है ही हमारे पास, बट फिर भी यहाँ पे इशू दिखा रहा है। चलो कोई बात नहीं, जो हमारा पब्लिश हुआ है जरा उसको देखते हैं कि क्या आ रहा है इसमें। फिर से इस पर क्लिक करके आते हैं, अभी भी कुछ चेंज नहीं हुआ है, कोई बात नहीं, इसको हम दोबारा देखते हैं। यहाँ पे चेंज नहीं हुआ अभी भी, ठीक है। यहाँ पे हमारे पास ग्राफ में कुछ शो नहीं हो रहा है, कोई बात नहीं, इसको हम लोग को बैकएंड से बनाना होगा, ठीक है, कोई बात नहीं, इसको जैसा है वैसे रहने देते हैं हम लोग इसको, ठीक है। सेव करते हैं और इसको भी मैं एक बार कर देता हूँ बिल्ड दोबारा। चलो ये हो गया आपका डिज़ाइन। अब यहाँ पे हमें एक रखना है फीचर्ड प्रोडक्ट, प्रोडक्ट का, ठीक है। तो इसको मैं कर लूँगा कॉपी, कॉपी करने के बाद फिर से यहाँ पे करूँगा पेस्ट, इसको हटाऊँगा, यहाँ पे करूँगा फीचर्ड प्रोडक्ट, ठीक है। इसको हटाते हैं, यहाँ पे इस चीज़ को हटाएंगे और यहाँ पे मैं रखूँगा एक पेज व्यू। वैसे पेज व्यू रखने की ज़रूरत नहीं है, हम यहाँ पे एक स्लाइड का वो रखते हैं, स्टैक, सॉरी स्लाइड नहीं स्टैक बोलते हैं इसको, यहाँ पे स्वाइपेबल स्टैक रखते हैं, ठीक है, कि जिससे ये स्वाइप यूज़र स्वाइप कर पाए इसको। फीचर प्रोडक्ट सबसे पहले तो जो हमारा स्वाइपेबल स्टैक है ना, उसका थोड़ा सा स्केल कम करना पड़ेगा, सेवन फाइव कर देंगे, नहीं फोर नहीं फाइव ज़्यादा हो जाएगा, फोर सिक्स सेवन, बस इससे बाहर ना जाए। मैं ये चाह रहा हूँ कि ये जो हमारा यूआई है ना उससे ये बाहर ना जाए। इस पर आते हैं, थोड़ा सा करेंगे नीचे, ये हमारा इससे बाहर नहीं जाना चाहिए। चलो ठीक है, यहीं पे है और ये बाहर नहीं जा रहा है, ठीक। स्वाइप थ्रेशोल्ड चलो वन रखते हैं, मैक्स एंगल, ठीक है। हॉरिजॉन्टल बैक कार्ड ऑफसेट रखने की ज़रूरत नहीं है हमारे पास, कार्ड की पैडिंग देनी है तो आप टेन की पैडिंग दे सकते हो इसको, लूप भी चला सकते हो, क्रिएट कार्ड काउंट डिस्प्ले, ठीक है। छः कार्ड काउंट, जो कार्ड है उसका काउंट रख रहा हूँ, ठीक है। ये हो गया आपका। और यहाँ पे आप इमेज का प्राइसिंग भी रख सकते हो। चलो सबसे पहले यहाँ पे हम लोग इसको फिल करेंगे अगर, तो एक कॉलम रखता हूँ इसमें। ओह सॉरी, ऐसे नहीं होगा ये, क्योंकि ये स्टैक का है ना, तो इसको हमें सही से ध्यान से बनाना पड़ेगा। पहली बात तो हम इमेज हटाएंगे यहाँ पे, ठीक है। तो हमें यहाँ पे क्या रखना होगा, एक कॉलम। अब इस कॉलम को हमें क्या करना होगा, एक रखना होगा इमेज यहाँ पे, इस कॉलम के अंदर, कॉलम के अंदर रखेंगे इमेज, ठीक है। ये आपका इमेज हो गया। ये आपका इमेज जो है इसको मैं इतना सही, वैसे इमेज रखने की ज़रूरत नहीं, हमें यहाँ पे एक कंटेनर लेना है। तो कंटेनर रखते हैं सबसे पहले, साइज सही करेंगे इसकी, हाइट जो है इसको दो परसेंट से ऊपर करते हैं। चलो इसका हाइट जो है वो फुल हाइट ले लिया है अपना, ठीक है। ये हो गया। और अब इसके अंदर हमें चेंजेस करने हैं, तो यहाँ पे यफ करता हूँ, कॉलम रखता हूँ एक, और इसके भी कर देता हूँ पैडिंग टेन की। उसके बाद हमें यहाँ पे रखना है प्रोडक्ट का इमेज, प्रोडक्ट का इमेज रखना है हमें यहाँ पे बीच में। छोटा करता हूँ इसको भी, इधर कर लेता हूँ छोटा यहाँ से। ये प्रोडक्ट की इमेज हो गई। और जो बॉर्डर रेडियस है थोड़ा सा और चेंज करते हैं इसको, ठीक है। ये हो गया। उसके बाद हमें क्या रखना है, यहाँ पे प्रोडक्ट का नाम रखना होगा। प्रोडक्ट का नाम रखते हैं, एक मिनट, यहाँ पे कंट्रोल या, उसके बाद प्रोडक्ट का नाम रहेगा ये। कॉलम के अंदर देते हैं थोड़ा सा स्पेसिंग टेन की सही है। चलो यहाँ पर प्रोडक्ट का नाम होगा, थोड़ा सा साइज भी बढ़ा देता हूँ इसका, मैं टेस्टिंग कर देता हूँ। और जो प्रोडक्ट होगा वो इसे मान लो है यहाँ पे बोट हेडफोन, ठीक है। ये हो गया आपका। इसको हम लोग करते हैं नीचे, यहाँ पे प्राइस कर देता हूँ ट्वेंटी रुपीज़ कर देता हूँ, ट्वेंटी नाइन रुपीज़ कर लेता हूँ, ठीक है। ये हो गया आपका। और जो इसका आइटम स्पेस है थोड़ा सा कम करता हूँ, ये भी जो है इसको भी थोड़ा कर लेता हूँ फोर्टीन का। टेक्स्ट कलर ये हो गया आपका सेमी बोल्ड, ठीक है। वैसे कहाँ गया वो पुराना वाला आपका, हम्म, ये रहा, ठीक है। और जो हमारा कंटेनर है ये वाला, इसको मैं बॉर्डर कलर दे देता हूँ सबसे नीचे बॉर्डर कलर ये, और बॉर्डर रेडियस ट्वेंटी का। और जो फिल कलर होगा इसका उसको मैं हल्का सा सोच रहा हूँ कर दूँ ट्रांसपेरेंट, ठीक है।
वैसे ये सही लगेगा नहीं, चलो कोई बात नहीं, जैसा था वैसे रखते हैं, ठीक है, जैसा था ये वैसे ही रखते हैं, हमको ज़रूरत नहीं है सब चेंज करने की फिर दोबारा, क्योंकि हम लोग यहाँ पे सीधे प्रोडक्ट दिखा सकते हैं, है ना, तो फिर हमें ज़रूरत नहीं है इसकी, ठीक। चलो छोड़ो इसको, जैसा था वैसे ही रहने देते हैं। अब सेल्स एनालिटिक दिखाना है हमें, तो सेल्स एनालिटिक के लिए सेम चीज़ मैं यहाँ पे इस चीज़ को कर लूँगा कॉपी। कॉपी करने के बाद यहाँ पे करूँगा पेस्ट, और इसका जो होगा हमारा सेल्स analytics, ठीक है, ये हो गया। अब हमें भी यहाँ पे ग्राफ दिखाना है, तो ग्राफ रख लेता हूँ उठा के, ये वाला यहाँ पे कर लेते हैं चार्ट। मैं ग्राफ बोल रहा हूँ मतलब चार्ट रख रहा हूँ, ठीक है। और ये डाटा सोर्स हमें लेना है नंबर लिस्ट से। एक्स पे क्या रखा रहेगा हमारा, कांस्टेंट में आते हैं रेवेन्यू, और वाई पे क्या रखा रहेगा मंथ, जो कि है उल्टा, बिल्कुल ऐसे नहीं चलता है। एक्स पे जो होता है हमेशा कांस्टेंट चीज़ें रखी रहती हैं, और वाई वाई एक्सिस पे हमेशा आपका रहता है जो चीज़ चेंज हो सकती है, मतलब वेरिएबल चीज़ें रखी रहती हैं। जैसे जो हमारा रेवेन्यू हो गया वो चेंज हो सकता है, तो उसे अक्सर हमें वाई पे रखना चाहिए, लेकिन यहाँ पे अब नहीं पता क्यों इशू दिखा रहा है ऐसा। लेकिन मैं जो बैकएंड कनेक्ट करूँगा जब इससे, इस मतलब इस डैशबोर्ड से, तो उस समय मैं अपना कस्टम एक चार्ट बनाऊंगा, ठीक है, कस्टम विजेट बनाऊंगा, तब उसको मैं यहाँ पे आराम से इंटीग्रेट कर पाऊँगा, ठीक। तो अभी जैसा है वैसे रहने दो आप, इसको हम लोग बाद में चेंज करते हैं। वैसे यहाँ पे कई सारे ऑप्शंस भी हैं, आप पाई चार्ट का भी यूज़ कर सकते हो, उसके बाद बार चार्ट का भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। जैसे मान लो यहाँ पे मैं बार चार्ट का यूज़ करता हूँ तो वो भी काफ़ी अच्छा लगेगा यहाँ पे, है ना। यहाँ पे ऐसे चार्ट डाटा वन है हमारा, तो नंबर लिस्ट में है, नंबर्स लिस्ट में, और बार की वैल्यू जो है, बार लेबल रेवेन्यू नहीं, बार का लेवल हमें रेवेन्यू नहीं मंथ नेम रखना चाहिए, और बार की वैल्यूज़ जो है ना उसे हमें रखना चाहिए रेवेन्यूज़ में। अब at least one of your data set type is string, मतलब एक कोई स्ट्रिंग रहना चाहिए इसमें। ऑब्वियसली तो स्ट्रिंग है ही, ऐसा तो है नहीं कि हमने स्ट्रिंग नहीं दिया हुआ इसको। नंबर फॉर्मेट कस्टम फॉर्मेट करते हैं करेंसी में, चलो ठीक है करेंसी कर लेते हैं एक बार इसको, ठीक है, क्योंकि बार की वैल्यूज़ तो हमें ऑब्वियसली यही चीज़ दिखानी पड़ेगी। और नीचे आते हैं थोड़ा सा, यक्स पे रख लेते हैं मंथ, ठीक है, यक्स पे मंथ हो गया। सो लेबल्स भी कर लेते हैं हम लोग, लेबल वन लेबल टू।
फॉन्ट साइज 18, ठीक है। और वाई पे भी हमें वैल्यूज़ दिखानी है तो यहाँ पे वैल्यूज़ आ जाएंगी वाई पे। और नीचे आते हैं थोड़ा सा, यहाँ पे हमारा मिनिमम एक्सिस वैल्यू और मैक्सिमम एक्सिस वैल्यू भी दिया होगा। बार विड्थ नहीं, यहाँ पे हाँ दिया हुआ है। मिनिमम एक्सिस वैल्यू कितना रखना है, मान लो हमें रखना है 20। Minimum sorry max axis value, max Y value कितनी रखनी है वाई एक्सिस की, उसको रखना है हमें 100, मिनिमम 30, ठीक है। तो ये देखो आपका ये सारी चीज़ें सही हैं। थोड़ा सा और नीचे आता हूँ, यहाँ पे अगर इसको मैं इस टाइप से कर दूँ तो यहाँ पे आप इसको चेंज भी कर सकते हो। बार स्पेसिंग, बार विड्थ, इसे आप बार विड्थ भी चेंज कर सकते हो। और नीचे आते हैं थोड़ा सा, यहाँ पे एक, एक, एक चीज़ और होती है कि लेबल का जो आपका ये लेबल है इसको भी थोड़ा सा चेंज कर लो आप, मतलब नीचे कर सकते हो। और देखता हूँ वो कहाँ से है। वैसे by default label type format number, नहीं नंबर मत रखो इसको, डिफ़ॉल्ट ही रखो। तो लेजेंड नहीं, इनेबल टूल टिप ठीक है। बार विड्थ ज़रा 10 की पैडिंग देते हैं, चलो ठीक है कोई बात नहीं, यहाँ पे सही है ये। और इसको नीचे आता हूँ सबसे पहले तो लेबल इंटरवल जो है हमारा इसको करेंगे 20 का, ठीक है। और 14, और थोड़ा सा बड़ा करता हूँ इसको मैं, चलो ये सही। लेकिन देखो आपका जो 100 है ना वो गलत तरह से दिखा रहा है, इसको ऐसे नहीं दिखाना चाहिए। तो यही दिक्कत हो रही है थोड़ा सा FlutterFlow के अंदर, जो हमारा चार्ट है ना वो काफ़ी सही तरह से बना नहीं हुआ है, तो ये थोड़ा सा इशू है इसका। तो ज़्यादातर मैं रिकमेंड यही करूँगा कि आप लोग अपने से बना कर लो, ठीक है, चार्ट अपने से बना लो आप लोग। चलो ये हो गया हमारा, और इसको मैं फिर से पब्लिश करता हूँ यहाँ पे, जैसा था वैसे फिर से कर देता हूँ लाइन चार्ट, ठीक है। ये पब्लिश हो गया है और एक बार मैं इस पर चल के देखता हूँ कि ये काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। इसको मैं एक बार चेक कर लेता हूँ, ठीक है। हमारा सब कुछ काम कर रहा है क्योंकि ये चार्ट बना नहीं है सही से तो दिखा नहीं रहा है यहाँ पे। लेकिन आप यहाँ पे देखो ना, जो आपका ये ऐप बार है वो काफ़ी बड़ा दिख रहा है, तो इसको हम लोग सही करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे आता हूँ, यूटिलिटी के अंदर आऊँगा, उसके बाद साइड बार मेन्यू है उसको भी छोटा करूँगा यहाँ से, साइड बार मेन्यू भी छोटा करूँगा यहाँ पे, और जो आपका ऐप बार है उसको भी छोटा करूँगा। ये बहुत बड़ा दिख रहा है सब, इसको थोड़ा और छोटा करते हैं, ठीक है, इतना सही है। और जो साइड बार मेन्यू है उसको मैं और अगर छोटा करूँ तो यहाँ पे आपका ये चीज़ अंदर चला जा रहा है, मतलब ये थोड़ा सा इशू आ रहा है डिज़ाइन में, तो इसको मैं और कम कर लेता हूँ ना, इसको मैं कर लेता हूँ 9 सेवन एट, ओके एट ठीक है, लेकिन यहाँ पे देखो आप इसका मैंने पैडिंग भी बहुत ज़्यादा डाल के रखा हुआ है, तो टेन की पैडिंग देता हूँ और स्टार्ट स्पेस में कर देता हूँ, ठीक है। स्टार्ट स्पेस से क्या होगा कि ये वाली स्पेसिंग आ जाएगी ऊपर से और पैडिंग भी कम होगी तो सही रहेगा। और इसमें भी पैडिंग दे के रखा था मैंने, इसको भी हटा देता हूँ पैडिंग, यहाँ पे भी इसकी पैडिंग हटाते हैं यहाँ से, इसकी पैडिंग हटा देता हूँ। और जो ये आपका कंटेनर है, चलो इसकी पैडिंग नहीं है कोई बात नहीं, इसको भी हटाते हैं यहाँ से, और ये वाला जो चीज़ है इसको भी, ठीक है। अब मैं चाहूँ तो इसको कम कर सकता हूँ यहाँ से, इतना सही है। अब आप डैशबोर्ड में जाके देखोगे तो काफ़ी सही लग रहा है अभी ये, है ना। और इसको मैं थोड़ा चेंज कर देता हूँ यार, ये आपको फिर से बना अपने से ही बनाना पड़ेगा, ठीक है। चलो कोई बात नहीं, इसको मैं किसी और वीडियो में एक कस्टम चार्ट कैसे बनाते हैं उसको बना के डाल दूंगा कस्टम विजेट का यूज़ करके, ठीक है, कि आप उसको बार बार रीयूज़ कर सकते हो कहीं। इसका लेजेंड का नाम डाल देता हूँ मैं, मान लो जैसे रेवेन्यू कर लेता हूँ। वैसे मैं अभी प्रीव्यू करूँगा तो बहुत ख़राब लग रहा है, लेकिन कोई बात नहीं, इसको हम लोग बाद में जनरेट करेंगे, मतलब एक अच्छा सा कस्टम कोड करके एक चार्ट बनाएंगे, ठीक है। अभी के लिए ऐसा है वैसे रहने देते हैं इसको। चार्ट वन डाटा है आपका, bar labels, revenue, month name, values, okay ये उल्टा है हमारा, इसको सही करना पड़ेगा। मंथ नेम जो होता है वो आपका होता है हमेशा, सॉरी बार का जो लेबल होता है वो हमेशा होता है आपका स्ट्रिंग, और जो बार की वैल्यूज़ होती हैं वो हमेशा होती हैं मतलब एक तरह से कांस्टेंट, मतलब सॉरी ये देखो आपका इधर आ गया ना यहाँ पे, वो हमेशा होता है आपका नंबर्स, ठीक है। नंबर कर लेते हैं, कंफर्म करते हैं इसको। वैसे मैं एक चीज़ देखना चाह रहा था कि अगर मैं इसको हटा के, सॉरी कांस्टेंट पे आते हैं, जो हमने यहाँ पे लिस्ट ऑफ डबल किया है ना, इसको ज़रा हम लोग चेंज करते हैं, इसको डबल से हटा के ज़रा स्ट्रिंग करके देखते हैं क्या होता है। रेवेन्यू में आता हूँ, रेवेन्यू, ठीक है, स्ट्रिंग में आते हैं, इसको मैं कर लेता हूँ लिस्ट ऑफ स्ट्रिंग। पहले जो आइटम है उसको मैं ऐड करता हूँ eighty two, twenty three, twenty three, sixty seven, forty three, eighty one, ninety four, यहाँ पे करते हैं हंड्रेड, और ये कितना कर लेंगे ट्वेंटी एट मान लो कर ले रहे हैं, और ये कर ले रहे हैं टेन। अब ज़रा करके इसको देखूँ कि क्या ये सही है, मतलब अगर मैं इसमें जनरेट करूँ इसको बार वैल्यूज़ को अगर रेवेन्यू डाल देता हूँ, नहीं अभी भी ये गलत दिखा रहा है यहाँ पे। बार वैल्यूज़ जो है मंथ नेम, ठीक है, ये एक मिनट रुक जाओ, इसको हटाता हूँ ज़रा, तो इसको इसके पे आता हूँ, ठीक है। वाई डाटा जो है रेवेन्यू अगर मैं कर देता हूँ इसको,
अब ऑब्वियस से ये तो सही चीज़ है कि मंथ नेम मैं दे रहा हूँ यहाँ पे। At least one of your data set is set is type string. हाँ दोनों तो स्ट्रिंग मैंने कर लिया है, अब यहाँ पे नॉट डिफाइंड दिखा रहा है, कोई बात नहीं, हम लोग रेवेन्यू रखते हैं यहाँ पे, ठीक है। List of anything revenue X data पे अगर मैं रख रहा हूँ कांस्टेंट नॉट डिफाइंड, ये नहीं पता क्या ये है और कैसे इसको जनरेट करते हैं। इसको लाओ मैं मान लो यहाँ पे कर लेता हूँ रैंडम स्ट्रिंग, ठीक है, ये रैंडम स्ट्रिंग हो गया। और वाई डाटा क्या रखता हूँ यहाँ पे, अगर किसी ने ये सही से समझ पाया हो तो आप एक बार मेरे कमेंट में बता देना कि कैसे काम करता है ये, क्योंकि मैं इसको समझ नहीं पा रहा, बिल्कुल बिल्कुल भी नहीं समझ पा रहा मैं। और अगर मैं इसको widget state, sorry widget state नहीं, इसमें आता हूँ और रेवेन्यू, अगर मैं रेवेन्यू ऊपर कर दूँ और वाई डाटा में क्या रखूँ मैं, कांस्टेंट में अगर मंथ नेम रख देता हूँ तभी गलत है। चलो चेक करते हैं क्या किस तरह से सही होगा ये, क्योंकि ये चीज़ तो गलत है, ऑब्वियसली गलत है कि जिस तरह से ये जनरेट कर रहा है। रेवेन्यू भी लिस्ट ऑफ स्ट्रिंग मैंने कर दिया, ये भी गलत कर रहा है यहाँ पे। रेवेन्यू अभी तो देखूँ, कमांड जेड मैंने किया, मतलब सबको रिवर्ट कर दिया है। लिस्ट ऑफ डबल है, ठीक है, लिस्ट ऑफ डबल है, सही है। अब यहाँ पे आते हैं लाइन चार्ट वन में, अगर मैं एक्स पे क्या रख देता हूँ आपका रेवेन्यू, ठीक है, और वाई पे मैं रख देता हूँ आपका मंथ नेम, तो ये कोई एरर नहीं दिखा रहा है हमें। तो यक्स डाटा पे काम करता हूँ मैं, यहाँ पे ले लेता हूँ रैंडम, यहाँ पे रैंडम डाटा ले लेता हूँ, लिस्ट ऑफ रैंडम डबल्स, ठीक है। मैक्स कितना लेना है हमें, हंड्रेड के बीच में ले सकते हैं मैक्स, यहाँ पे मैं हंड्रेड कर लेता हूँ, हंड्रेड पॉइंट जीरो जीरो, ठीक है। कंफर्म करता हूँ लिस्ट ऑफ रैंडम डबल्स, ठीक है। प्रिवेंट ओवर शूटिंग कर देते हैं, सो डॉट्स। अब ज़रा इसको मैं चला के देखता हूँ कि क्या ये सही है। और जो इसका बार चार्ट भी है ना, ये वाला जो है आपका, आई I mean mean, हाँ ये बार चार्ट है ना, इसका भी करके देखते हैं एक बार। जो बार लेवल है इसमें आता हूँ और इसको ले लेता हूँ मंथ नेम, ठीक है। और जो बार की वैल्यूज़ हैं वो ऑब्वियसली रेवेन्यू तो होनी ही चाहिए यार, किसी भी तरह से तो रेवेन्यू रहेगा कि जो वैल्यूज़ हैं वो कहाँ तक जाना है उसको रेवेन्यू से ही दिखाएगा वो। बट अब नहीं पता क्या इशू, मतलब इसमें इशू आ रहा है इसका।
चलो कोई बात नहीं, ये अगर किसी को समझ में आया हो कैसे काम करता है ये, तो एक बार आप मेरे कमेंट में बता देना, ठीक है। नहीं तो मैं एक कस्टम विजेट बना के बता ही दूंगा आप लोगों को। चलो आगे बढ़ते हैं, ज़्यादा इसमें हम लोग टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, ठीक है। आगे बढ़ता हूँ मैं। अब डैशबोर्ड तो हमारा बन गया है, अब हमें क्या करना है, बनाना है प्रोडक्ट वाला पेज, ठीक है। तो प्रोडक्ट वाले पेज के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक नया पेज ऐड करता हूँ मैं, क्रिएट ब्लैंक करूँगा, ये रहेगा हमारा प्रोडक्ट पेज, ठीक है। क्रिएट पेज कर लेते हैं। इसमें ऐप बार हमें लगाना नहीं है तो हटा देता हूँ मैं। सीधे क्या करूँगा मैं, इसमें सबसे पहले तो अपना जो ऐप बार कस्टम बनाया था उसको पेस्ट करूँगा यहाँ पे। उसके बाद रखूँगा एक रो, रो को मैं करूँगा यहाँ पे एक्सपेंड। देखो मैं रो को एक्सपेंड क्यों कर रहा हूँ और रो ही क्यों रख रहा हूँ, इसका एक छोटा सा लॉजिक है कि जैसे मान लो आपने यहाँ पे सिर्फ कॉलम रखा, ठीक है, और यहाँ पे आपने रख दिया साइड बार, ये साइड बार रख दिया आपने और इसको कर दिया इस साइड में। अब ये पूरा एक्सपेंड होगा, मतलब जब भी कोई स्क्रॉल करेगा इसको, जैसे कॉलम को आपको स्क्रॉल करना है ना, और इसको मैं अगर छोटा करता हूँ, कॉलम को स्क्रॉल करोगे और ये छोटा जब करोगे आप, तो ये पूरा स्क्रॉल होगा। तो हमें ये चीज़ नहीं करानी है, ठीक है। इसलिए मैं हमेशा क्या रखता हूँ, आपका रो रख लेता हूँ, ठीक है। तो ये इसको हटाते हैं यहाँ से, जो आपका कॉलम है ये वाला, इसको मैं एक्सपेंड बंद कर दूंगा यहाँ से, जो सॉरी एक्सपेंड कर रहा हूँ मतलब जो आपका स्क्रॉल है उसको बंद कर दूंगा, ठीक है। यहाँ पे मैं करता हूँ, यहाँ पे रो रखूँगा, रो रखने के बाद यहाँ पे इसको फुल एक्सपेंड करूँगा, इस पर क्लिक करके साइड बार मेन्यू ऐड करूँगा। अभी देखोगे कि आपका जो ये है, जो बैकग्राउंड कलर है इसना इसका, वो चेंज नहीं हुआ है, मतलब वो अभी भी डैशबोर्ड पे ही है, कि जिससे यूज़र को लगेगा कि यार मैं तो अभी डैशबोर्ड पर ही हूँ, लेकिन ऐसा नहीं होने देंगे हम लोग। इसको चेंज करने का सबसे अच्छा तरीका है कि आप इसको साइड बार मेन्यू से कस्टम कलर दे दो, डाइन सॉरी कस्टम कलर का मतलब डायनेमिक कलर दे दो आप, ठीक है। डायनेमिक कलर देने के लिए क्या करना होगा, साइड बार मेन्यू पे आ जाओ आप। साइड बार मेन्यू पे आने के बाद जैसे आपका ये वाला कलर है ना, इसमें आप दो कंपोनेंट्स पास कर दो। पहला जो कंपोनेंट होगा वो होगा हमारा पेज नेम, ठीक है। पेज नेम पास कर दो, जो होगा आपका स्ट्रिंग और रिक्वायर्ड होगा ये, ठीक है। अब इसमें आ जाओ, एक पैरामीटर आपने पास किया, दूसरा पैरामीटर की ज़रूरत नहीं है। वो जो पैरामीटर था वो था आपका कलर का, कैसा कलर आप देना चाहते हो, ठीक है। लेकिन अगर यहाँ पे आपको एक ही पैरामीटर पास कराना है कि जिस पेज नेम से मैच करे सिर्फ उसी का कलर हाईलाइट हो, ठीक है। तो यहाँ पे आते हैं, इसमें हम लोग कलर्स में आएंगे, तो कलर्स का है ये वाला रहा प्राइमरी कलर, ठीक है। इसको मैं कर लेता हूँ प्राइमरी, ठीक है, चलो कोई बात नहीं। इस पर आते हैं, कंडीशनल वैल्यू रखें यहाँ रखेंगे, और कंडीशंस क्या लगाएंगे हम लोग, सिंगल कंडीशन फर्स्ट वैल्यू फर्स्ट वैल्यू क्या रखेंगे, अगर पेज नेम इक्वल टू हो किसके, डैशबोर्ड के, ठीक है, डैशबोर्ड के इक्वल हो तो कौन सा कलर रखना है हमें, प्राइमरी कलर, नहीं तो कैसा कलर रखना है, प्राइमरी बैकग्राउंड कलर। नहीं, प्राइमरी बैकग्राउंड कलर तो नहीं लग रहा है, ये हमें लग रहा है सेकेंडरी कलर हमने रखा हुआ है, राइट। देख लेता हूँ देखने में क्या जा रहा है, इसमें सेकेंडरी बैकग्राउंड कलर रखा है, ठीक है, तो हम लोग रखेंगे इसको सेकेंडरी बैकग्राउंड कलर, ठीक है। कॉपी करता हूँ इसको, इसको भी करूँगा यहाँ पे कॉपी वेरिएबल, और सभी के लिए सेम चीज़। कंटेनर में आते हैं, फिल कलर में इसको करेंगे पेस्ट, और यहाँ पे क्या चेंज करना होगा हमें, प्रोडक्ट का, प्रोडक्ट, ठीक है, ये प्रोडक्ट्स का पेज है हमारा। कंफर्म करते हैं, दोबारा आएंगे यहाँ पे कंटेनर के अंदर, इसको भी हम लोग करेंगे सेम चीज़, यहाँ पे करूँगा पेस्ट, और पेस्ट करने के बाद डैशबोर्ड चेंज करके मैं क्या करूँगा, ऑर्डर, ऑर्डर लिस्ट कर लेता हूँ, ठीक है। लेकिन ध्यान रखना जो चीज़ आप यहाँ पे रख रहे हो वही एग्जैक्ट वहाँ पे आपको पास भी करनी पड़ेगी, ठीक है, नहीं तो ये काम नहीं करेगा। ये प्रोडक्ट स्टॉक है, इसको मैं कर लेता हूँ यहाँ से कॉपी। कॉपी करने के बाद कंटेनर में आऊँगा, कंटेनर का भी कलर दे दूंगा यहाँ से, यहाँ पे आऊँगा, पेस्ट करूँगा इसको, इसमें आके इसको करूँगा पेस्ट, ठीक है। कंफर्म करते हैं, इसको भी करेंगे कंफर्म। यहाँ पे आते हैं कंटेनर फिल कलर, ठीक है, फिल कलर करेंगे, ये भी करेंगे यहाँ से पेस्ट हम लोग। यहाँ पे आएंगे, सेकेंड वैल्यू क्या होगी, इनबॉक्स की, ठीक है, इनबॉक्स हो जाएगा हमारा ये, और करेंगे इसको हम लोग यहाँ से कंफर्म, ठीक है। अब हम पेजेस में आएंगे अपने डैशबोर्ड वाले पेज में, तो हमें यहाँ पे क्या पास करना है, डैशबोर्ड पास करना है, तो कॉपी करेंगे यहाँ से, इसमें आएंगे, पेज नेम पास कर रहे हैं डैशबोर्ड, प्रोडक्ट पेज में है तो प्रोडक्ट्स हमें पास करना है, तो प्रोडक्ट्स कर लेते हैं यहाँ से, ठीक है, प्रोडक्ट्स हो जाएगा हमारा ये। यहाँ पे आएंगे, नीचे करेंगे पेज नेम में प्रोडक्ट्स पास कर लेंगे, ठीक है, ये हो गया। अब इसको करेंगे सेव, ठीक है, ये हो गया सेव आपका। और एक काम और करना है हमें, साइड बार मेन्यू पे चलना है, अब हमें नेविगेशन भी बनाना होगा ना, तो यहाँ पे आएंगे, नेविगेशन बनाएंगे, एक नेविगेशन डैशबोर्ड का रहेगा ये, और ये रहेगा आपका इंस्टेंट, सॉरी पैरामीटर क्रिएट नहीं करना हमें, इंस्टेंट क्रिएट करना है, मतलब जो एनिमेशन है इसका। सेटिंग्स में आते हैं और देखते हैं यहाँ पे ऐप बार डिटेल्स में ट्रांजिशन को ओवरराइड करेंगे और इसको कर लेंगे हम लोग इंस्टेंट, ठीक है, जिससे कि ये ना लगे कि कोई पेज चेंज हो रहा है, मतलब जैसे स्लाइड करके आ रहा है साइड से या स्लाइड करके आ रहा है ऊपर से नीचे, ये सारी चीज़ें ना लगे हमें, इसके लिए हम लोग कर रहे हैं, ठीक है। इंस्टेंट कर देंगे, ज़्यादा सही रहेगा। इस पे आएंगे और ये भी नेविगेशन रखेंगे, ये प्रोडक्ट वाले पेज पे नेविगेट करेगा, ठीक है, ये हो गया आपको। और करते हैं हम लोग इसको सेव। सेव होने के बाद इस पे आऊँगा, इसको मैं फिर से रिफ्रेश करूँगा यहाँ से, ये हमारा वेब पे पब्लिश हो चुका है, ठीक है। अब हम लोग ज़रा इस पे क्लिक करके देखते हैं कि ये कैसा दिख रहा है हमें। चलो ये देखो, ये काफ़ी सही तरह से दिख रहा है। सेल्स analytics का ये ख़राब दिख रहा है क्योंकि यहाँ पे कुछ है ही नहीं। अब प्रोडक्ट्स पे क्लिक करेंगे, लेकिन नहीं, अभी भी सही नहीं है। इसको मैं एक बार रिफ्रेश करता हूँ, हो सकता है कैशे सेव रहा हो इसमें।
हाँ चलो ये देखो, जैसे प्रोडक्ट पे आएंगे तो प्रोडक्ट में ये आ गया आपका, बट अभी भी देखो कि आपका जो कलर है ना बैकग्राउंड वाला वो सही नहीं है, ठीक है। और ये आपका ये चीज़ बड़ा हो गया है, ये चीज़ नीचे आ गया है, मतलब डिज़ाइन थोड़ा सा चेंज हुई है, मतलब ख़राब हुई है, चेंज तो नहीं कह सकते इसको, ख़राब बोल सकते हैं, है ना। तो एक काम करते हैं, पहले हम लोग फिर से ये ऐप बार जो है ना उसको सही करते हैं। ऐप बार में आएंगे, देखो आप जब वेब में डिज़ाइन करोगे ना तो आपको कई सारी चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है। तो इस पर अगर मैं क्लिक करता हूँ और ये देखो आपका ये, इसको पहले तो मैं डायमीटर में इसको करूँ छोटा, ठीक है, ये आपका छोटा हो गया ये। और ये देखोगे यहाँ पे ओवरफ्लो कर रहा है, है ना, और ये भी नीचे आ जा रहा है यहाँ पे। तो इसके हम लोग ध्यान रखेंगे थोड़ा सा, इसको जो टेक्स्ट फील्ड है इसकी विड्थ हमने दी हुई थी, ठीक है, मैक्स लाइन हटा दे, हटा देता हूँ यहाँ से। और ये रहेगा सेंटर में, ठीक है, ये भी सेंटर में है, अलाइनमेंट भी सेंटर करेंगे इसका, चाइल्ड अलाइनमेंट जो है वो भी सेंटर में रहेगा, ठीक, ये भी सेंटर में कर देता हूँ इसको सभी साइड से। और ये हो गया आपका, लेकिन ये नीचे आ गया है, तो नीचे आने का रीज़न सिर्फ एक हो सकता है, यहाँ से नीचे आते हैं ज़रा, इसको मैं हटा दूँ यहाँ पे, ठीक है। और जो ये आपका आइकॉन रखा है ना उसको भी अगर मैं हटा के देखूँ ज़रा, इसको मैं हटाता हूँ, ठीक है, हटा दिया इसको भी, बट साइड से थोड़ा सा टेन का हमें पैडिंग चाहिए होगा, ओके टेन की पैडिंग हो गई, इसको बीच में नहीं कर सकता मैं, कोई बात नहीं, सही है। इसको भी मैं थोड़ा सा इसकी, ओके ये पिक्सल में है आपका, ओके ओके ओके, इसको हम लोग करेंगे थोड़ा सा विड्थ चेंज, इसकी जो हाइट है उसे परसेंटेज में करेंगे, ठीक है। आपका जो आइकॉन बटन का बटन साइज है इसको थोड़ा सा करेंगे छोटा, आइकॉन साइज जो है उसको भी करेंगे थोड़ा सा छोटा, ट्वेंटी, और छोटा करते हैं इसको, ठीक है। ये हो गया आपका। वैसे अभी भी मुझे लग रहा है ना ख़राब दिखेगा ये, है ना, ख़राब दिख रहा है ये। एक काम करते हैं, इसको मैं थोड़ा चेंज करता हूँ, इसको हटाते हैं यहाँ से। ये रो है ना पूरा, ये रो जो है इसी को मैं रैप कर दूँ अगर कार्ड के अंदर, ठीक है, और इसको मैं कर देता हूँ थोड़ा नीचे, लेकिन ये अभी भी नीचे दिख रहा है। तो एक काम कर सकते हैं, जैसे यहाँ पे मैंने इनपुट बॉर्डर हटा दिया है, अगर मैं अंडरलाइन कर दूँ ख़राब लगेगा, आउटलाइन इसका कर दूँ तो ये रहेगा बीच में। ओके एक काम करते हैं, इसमें आउटलाइन तो है ही हमारे पास ना, तो इसको मैं हटाता हूँ कंटेनर को, ठीक है, कंटेनर को हटाते हैं यहाँ से। और ये वाली जो चीज़ है आपकी, इसको अगर मैं कर दूँ outline, input border type outline में रहेगा, ठीक है, ये हो गया आपका आउटलाइन।
सर्च बटन हटा देते हैं यहाँ से, ये रहेगा फुल तरह से। इसको मैं एक्सपेंड करता हूँ सबसे पहले तो ये आपका एक्सपेंड होगा सर्च का, सर्च मी टाइप में है। और इसके अंदर मैं रखता हूँ एक बटन, और जो ये रो है आपका इसके बीच में कर देता हूँ स्पेस ट्वेंटी का सर्च, ठीक है। ये सर्च हो गया आपका। और जो इसकी हाइट और विड्थ है, हाइट को मैं कर दूँ अगर दो, थोड़ा सा और चेंज करूँ इसको फाइव के परसेंट, फाइव परसेंट, ठीक है, ये भी सही है। इधर भी आ गया, सही हो गया ये। और थोड़ा सा अगर इसे छोटा करूँगा तो सही नहीं, ज़्यादा ख़राब हो जाएगा ये। ज़रा इसका मैं मैकबुक का साइज़ चेंज करके देखता हूँ, सिक्सटीन है ना, सही है। और इसको थोड़ा सा और मैं चेंज करूँ, नाइनटीन वर्जन नहीं, प्रो एयर करूँ, ठीक है, ये भी सही है आपका, ये भी सही है, ट्वेंटी वन वाले में भी सही आ रहा है, आई मैक में भी सही है, देखो आप, लेकिन कुछ ज़्यादा स्पेस ले रहा है, कोई बात नहीं। हम लोग एक काम करेंगे ना, हाइट तो हमने इसने दिया हुआ है परसेंटेज के हिसाब से, तो अपने हिसाब से मैनेज करता रहेगा, ठीक है। चलो हम लोग इसमें थे बाय डिफ़ॉल्ट, हम लोग उसमें बनाते हैं। हम लोग थे शायद मैकबुक फोर्टीन में, है ना, नहीं इसमें थे हम लोग, ठीक है। ये चीज़ है हमारा। डैशबोर्ड में आते हैं दोबारा यहाँ से। और यहाँ पे इशू आ रहा था, इशू आ रहा था हमारा इस चीज़ में, जब हम लोग मान लो इस पर क्लिक कर रहे हैं तो इसका जो टेक्स्ट का कलर है ना वो वाइट नहीं हो रहा था और पुराना वाला ब्लैक नहीं हो रहा था। तो इसको सही करेंगे। तो उसको सही करने के लिए क्या करेंगे हम लोग, साइड बार मेन्यू में आते हैं और जो आपका टेक्स्ट कलर है उसको भी थोड़ा चेंज करेंगे, है ना। ओके, कंटेनर में आते हैं। कंटेनर में आने के बाद यहाँ पे आएंगे, जो इस चीज़ को हम लोग सीधे करेंगे कॉपी, कॉपी वेरिएबल। अब इसी सेम चीज़ को हम लोग टेक्स्ट के ऊपर भी अप्लाई करेंगे। जो टेक्स्ट कलर है आपका इसमें पेस्ट करते हैं। इफ़ डैशबोर्ड है, ठीक है, तो प्राइमरी कलर क्या रखना है हमें, वाइट रखना है, नहीं तो क्या रखना है हमें, ब्लैक रखना है, ठीक है। और कंफर्म करते हैं यहाँ से। इसी चीज़ को मैं करूँगा कॉपी, कॉपी करने के बाद सेम चीज़ आइकॉन के लिए भी होगा, यहाँ पे करूँगा पेस्ट इसको, ठीक, ये पेस्ट हो गया आपका। अब इसके लिए भी सेम चीज़ करना होगा, यहाँ पे पेस्ट करेंगे, यहाँ पे डालेंगे प्रोडक्ट, प्रोडक्ट्स कर देते हैं इसको, कंफर्म करेंगे, ये हो गया। और इसी सेम चीज़ को मैं करूँगा यहाँ से कॉपी, कॉपी वेरिएबल, इसमें आते हैं, इसमें करते हैं पेस्ट, इस चीज़ को कंफर्म करेंगे। अब आएंगे ऑर्डर में, ऑर्डर लिस्ट में जो टेक्स्ट कलर होगा इसका, इसमें आएंगे और इस पर क्लिक करके यहाँ पे पेस्ट करेंगे, प्रोडक्ट्स हटा के यहाँ पे पेस्ट ऑर्डर लिस्ट कंफर्म, यहाँ पे आते हैं, इस पे आएंगे, पेस्ट करेंगे,
इसमें डालेंगे ऑर्डर लिस्ट, कंफर्म और कंफर्म करते हैं इसको। प्रोडक्ट स्टॉक में आते हैं, कॉपी करेंगे इसको। ज़रा देखें कंटेनर मैंने रखा क्या है इसमें, कंटेनर मैंने प्रोडक्ट स्टॉक ही रखा है, ठीक है, कोई बात नहीं। इसमें आते हैं टेक्स्ट कलर, टेक्स्ट कलर में आएंगे, पेस्ट करेंगे इसको यहाँ पे पेस्ट, ठीक है, कंफर्म कंफर्म, कॉपी करेंगे फिर से इसको, इसमें आएंगे और इसको कर देंगे यहाँ से पेस्ट, ठीक है। अब इनबॉक्स में भी हमें सेम चीज़ करना होगा, इसको करेंगे यहाँ पे पेस्ट, ये जो होगा वो रहेगा हमारा इनबॉक्स, ठीक है। कंफर्म करेंगे, ये भी करेंगे कंफर्म, यहाँ से इस पे आएंगे, सेम चीज़ करेंगे यहाँ से पेस्ट और यहाँ पे आके इनबॉक्स कर इनबॉक्स कर देते हैं इसको, ठीक है, इनबॉक्स इन बॉक्स रहेगा, ठीक है। कंफर्म करते हैं, इसको कर देंगे कंफर्म। चलो ये हो गया आपका, ठीक है। अब एक बार इसको फिर से मैं पब्लिश करता हूँ क्योंकि काफ़ी ख़राब लग रहा था। देखो इस तरह से कि आपका ये आइकॉन भी नीचे आ रहा है और ये भी सही नहीं लग रहा था यहाँ पे, ठीक है। तो अब थोड़ा सा सही हो जाएगा। और लेकिन लेकिन देखो सबसे ख़राब तो हमको ये लग रहा है क्योंकि यहाँ पे कुछ है ही नहीं। एक काम करता हूँ ना, मैं यहाँ पे ग्राफ बना लेता हूँ, चार्ट का इमेज ले लेता हूँ कि यूआई थोड़ा सा अच्छा लगे। चार्ट का इमेज ले लेते हैं। ये जो मैं बाद में चार्ट एक कस्टम विजेट का यूज़ करके, कस्टम कोड करके चार्ट बना दूंगा आप लोगों के लिए, तो आप उसका मतलब उस वीडियो को देख के आप आराम से इंटीग्रेट कर सकते हो अपने में, ठीक है। इसका मैं इमेज सेव इमेज एज कर लेता हूँ, इसको सेव करता हूँ इमेज, यहाँ पे आता हूँ और जो आपका ये चार्ट लगा हुआ है इसको हटा के मैं यहाँ पे एक इमेज रख लेता हूँ। अभी के लिए थोड़ा सा अच्छा दिख जाए, बाद में मैं इसको कस्टम विजेट बनाऊँगा, ठीक है। और I am sure कि मैं बनाऊँगा, आप लोगों के लिए परेशान मत होना। कभी कभी भूल जाता हूँ, लेकिन मैं इसको ज़रूर कंप्लीट करूँगा क्योंकि ये मैं खुद नहीं बना पा रहा है, राइट। यहाँ पे मैं रख लेता हूँ, चार्ट मिलता है कि नहीं मिलता है मेरे को। चार्ट नहीं, ग्राफ देखते हैं, ग्राफ ग्राफ में अगर मैं ग्राफ का नहीं, ये गंदा लग रहा है, इसको हटाओ। इससे अच्छा तो मैं एसेट से निकाल लूँ। एसेट में जो अभी मैंने डाउनलोड किया था, अपलोड करते हैं एसेट में, जब भी मैंने डाउनलोड किया है यहाँ पे ये, ठीक है।
ये सही है, मतलब कुछ अच्छा तो लग रहा है थोड़ा सा, ठीक है। और इसको स्क्रॉलेबल भी हमारा ऑन है ये, और नीचे से मैं थोड़ा सा इसको दे देता हूँ इंड स्पेसिंग टेन की, ये नीचे चिपका हुआ ना लगे इसमें, ठीक। ये हो गया आपका। ये चार्ट में इसको भी थोड़ा सा हमें रखना पड़ेगा कुछ दूसरी चीज़। तो दूसरी चीज़ में हम लोग क्या रखें इसमें, ये वाला चीज़ रख दें क्या? ये तो दिख नहीं रहा है सही। यहाँ पे थोड़ा सा एच डी चार्ट करते हैं, चलो कोई बात नहीं, ये हमारा बाई पाई चार्ट रख देते हैं, ठीक है। इसको रख लेते हैं, सेव इमेज एज कर लेते हैं इसको, और इसमें आते हैं, इसमें थोड़ा रख दूंगा मैं इमेज। देखो इसको मैं चेंज करूंगा तो परेशान मत होना आप लोग, ठीक है, कमेंट में परेशान मत होना, मैं इसको चेंज करूंगा, ठीक है। अभी फ़िलहाल के लिए थोड़ा सा अच्छा दिखने के लिए मैं इसको लगा रहा हूँ। एस वी जी इमेज दे दिया इसने, कोई बात नहीं। इस एस वी जी को हमें कन्वर्ट करना होगा पी एन जी में, तो एस वी जी में आते हैं, quick action convert image, J P G में P N G, convert P N G, convert कर दिया। शायद ये सही कन्वर्जन नहीं होगा इसका, इनवैलिड डाटा, देखो यहाँ पे डाटा इनवैलिड हो गया है उसका। चलो कोई बात नहीं, मैं थोड़ा सा चेंज कर लेता हूँ चार्ट को अपने, ये वाला, हम्म, नहीं फिर ये वही, वही सेम चीज़ आ गई। हाँ, ये वाला नहीं, ये चलो इसको ले लेते हैं, सेव इमेज एज करते हैं इसको। ये एस वी जी में ये भी सेव हो रहा है यार, पी एन जी कहाँ गई, पी एन जी जाने दो, पी एन जी नहीं मिल रहा है, ठीक है। एक काम करते हैं, इसी चीज़ को कॉपी कर लेता हूँ यहाँ से, इसको कर लेता हूँ यहाँ पे पेस्ट। गंदा लगेगा ये, ऐसे नहीं करना जाता, ऐसे नहीं करते हैं इसको। चलो ठीक है, यही सही लग रहा है, ठीक, ये हो गया। अब इसको मैं दोबारा एक बार पब्लिश कर दूँ। बस मेरा मेन मोटिव ये था इमेज, इमेज रखने का कि थोड़ा सा अच्छा दिखे, ठीक है। आप लोग के लिए बना रहा हूँ तो थोड़ा सा अच्छा दिखे, क्योंकि कस्टम विजेट का यूज़ तो मैं कर, करना ही पड़ेगा, ठीक है, आपको भी करना पड़ेगा इसे, क्योंकि FlutterFlow के अंदर का जो चार्ट है ना वो सही से बनता नहीं है, और या हो सकता है मेरे को सही से बनाना नहीं आता हो, तो जिसको भी आता हो प्लीज़ एक बार कमेंट करके बता देना मेरे को। अब चार्ट से थोड़ा सा आगे बढ़ता हूँ, बहुत देर से मैं चार्ट पे अटका हुआ हूँ। तो प्रोडक्ट पेज पे आते हैं, ठीक है, और प्रोडक्ट पेज में आने के बाद अब प्रोडक्ट पेज को बनाते हैं। यहाँ से कॉलम में रखूँगा, यहाँ पे कॉलम को भी दूंगा स्पेसिंग टेन की सभी साइड से, और ऊपर जो है रहेगा हमारा टेक्स्ट।
कॉपी करूँगे इसी चीज़ को, प्रोडक्ट पेज में आएंगे, हटाएंगे इसको, यहाँ पे करेंगे पेस्ट, इसमें रख देता हूँ प्रोडक्ट, ठीक है। प्रोडक्ट्स हो गए हमारे। उसके बाद जितने प्रोडक्ट्स हैं हमारे पास वो यहाँ पे दिखाना होगा। तो प्रोडक्ट्स दिखाने के लिए क्या करेंगे हम लोग, ग्रिड व्यू ले लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे करते हैं ग्रिड व्यू, ग्रिड व्यू। वैसे एक मिनट, ये क्यों नहीं दिखा रहा, एक्सपेंड कर भाई इसको, हाँ यस करो इस पर, यहाँ पे रखो ग्रिड व्यू, ठीक है।
ग्रिड व्यू आ गया आपका। और जो एक्सिस रहेगी वो वर्टिकल रहेगा, क्योंकि हम लोग वर्टिकल टाइप में सारी चीज़ों को रखेंगे, ठीक है। और एक्सिस काउंट जो है मैं उसको फोर कर देता हूँ, यहाँ पे फोर रहेगा तो काफ़ी सही दिखेगा अभी। इसके अंदर रखता हूँ मैं कंटेनर, ये हमारा कंटेनर हो गया। और जो कॉलम है ना इसको मैं थोड़ा देता हूँ ट्वेंटी का स्पेस, मतलब आइटम स्पेस कर देता हूँ ट्वेंटी का। और इस चीज़ को बॉर्डर रेडियस जो है इसको करूँगा टेन, थोड़ा सा और चेंज करता हूँ अराउंड थर्टीन का, ठीक है, ये हो जाएगा। और साइज से भी मुझे थोड़ा सा सही करना पड़ेगा क्योंकि ये बहुत ज़्यादा चिपका हुआ लग रहा है ना यहाँ पे इन दोनों में, जैसे इसमें और इसमें चिपका हुआ लग रहा है, तो थोड़ा सा मैं चेंज करूँ इसको फिफ्टीन या ट्वेंटी कर दूँ इसको। तो ट्वेंटी में, हाँ ट्वेंटी में सही लग रहा है काफ़ी है। चलो इसको डुप्लीकेट कर देता हूँ सबको, फोर हो गए यहाँ पे। और अब स्पेस भी देना होगा हमें, तो क्रॉस एक्सिस का स्पेस दे देता हूँ ट्वेंटी, थर्टी, थर्टी फाइव तक देता हूँ, ठीक है। ये हो गया थर्टी फाइव का। और मेन एक्सिस को भी हमें सही करना होगा, तो मेन एक्सिस को ट्वेंटी दे देता हूँ, ट्वेंटी से थोड़ा सा ऊपर देना पड़ेगा। चलो थर्टी सही है, यहाँ पे मेन एक्सिस भी थर्टी हो गया, ये भी सही हो गया हमारे पास, ये भी सारी चीज़ें आ गई। और कॉलम पे क्लिक करता हूँ, कॉलम पे आने के बाद यहाँ पे मैं दे दूँगा ट्वेंटी, टेन का, नहीं टेन नहीं फिफ्टीन, ट्वेल्व सही है, ठीक है। ट्वेल्व का स्पेस सभी साइड से, मतलब पैडिंग दे दूँगा सभी साइड से। उसके बाद हमें क्या रखना है यहाँ पे, एक इमेज व्यू रखना होगा गैलरी टाइप का, तो गैलरी रख लेते हैं हम लोग। गैलरी देखते हैं यहाँ पे, गैलरी इमेज, यहाँ पे हमें कैरोजल रखना है, कैरोजल रखते हैं ना, गैलरी वो ज़्यादा सही रहेगा। कैरोजल ये रहा, कैरोजल, ठीक है, कैरोजल ये रहा, इसको यूज़ कर लेते हैं हम लोग यहाँ पे। और ये रहेगा आपका थोड़ा सा इसके नीचे, हाँ कैरोजल है ना आपका ये वाला जो, इसकी विड्थ तो इन्फाइनाइट रहेगी, हाइट रखना पड़ेगा हमें, हाइट रखते हैं, नीचे आते हैं सेवनटीन ट्वेंटी कर देता हूँ, ठीक है। ये हो गया ट्वेंटी हाइट हो गई इसकी। और इसको भी थोड़ा सा चेंज करेंगे वन पॉइंट सिक्स नहीं सॉरी, इसको हम लोग को करना पड़ेगा कितना, 0.9 करें इसको, 0.9, 0.8, चलो ठीक है, 0.8 सही लग रहा है। यहाँ पे रखेंगे क्या हम लोग, एक रो रखेंगे, आइटम स्पेस 15, ठीक है। अब इस रो के अंदर रहेगा टेक्स्ट, टेक्स्ट के अंदर रहेगा एक 16 का, ठीक है। यहाँ पे रख देता हूँ, मान लो जैसे आपका कोई प्रोडक्ट हो गया, जैसे कि आप ले लो आईफोन 17 प्रो, जो कि अभी आया नहीं है, कोई बात नहीं, आईफोन 17 प्रो हो गया। थोड़ा इसको और भी मैं लेवल लार्ज करता हूँ, इसको रखूँगा मीडियम, कलर क्या रहेगा इसका ब्लैक करता हूँ, ठीक है। ये हो गया। उसके बाद इसकी हमें प्राइस भी रखनी है, तो प्राइस रखने के लिए क्या करेंगे, इसको डुप्लीकेट करता हूँ, नीचे लाता हूँ इसको, यहाँ पे रखूँगा और इसको मैं कर देता हूँ साइड में। इसकी प्राइस रहेगी उसे मैं करूँगा थोड़ा सा छोटा, नहीं ज़्यादा छोटा हो गया ये, 16 कर देते हैं, ठीक है। ये प्राइस कर लेते हैं thirty three, thirty, twenty three, sorry twenty three, ठीक है। साइड में आते हैं, इसमें मैं कर देता हूँ रुपीज़ का, और ये जो रहेगा आपका वो कलर रहेगा ये प्राइमरी वाला, ठीक है। ये हो गया आपका। अब यहाँ पे बीच में बटन रख देते हैं एडिट प्रोडक्ट का, बटन रहेगा एडिट प्रोडक्ट, एडिट प्रोडक्ट का, एडिट, एडिट प्रोडक्ट, ठीक है। और सारी चीज़ें मुझे सेंटर में कर देनी चाहिए यार, साइड में अच्छा नहीं लग रहा है यहाँ पे, इसको भी मुझे सेंटर में करना चाहिए। वैसे मैंने यहाँ पे नहीं पता क्यों भूल के मैंने रो इस्तेमाल कर लिया, इसको रो नहीं रखना था मैं, इसको नीचे लेते आओ, रो हटा दो यहाँ से आप, ठीक है। ये चीज़ अब थोड़ा सा सही लग रही है, है ना। ये प्रोडक्ट आ गया आपका। थोड़ा सा कैरोजल व्यू भी सही कर लेते हैं हम लोग। कैरोजल व्यू के अंदर इनिशियल इंडेक्स सही है, व्यू पोर्ट फ्रैक्शन 9 नहीं, 7 नहीं, 8, ठीक है, 8 सही है, 1 ख़राब हो जाएगा, इसको 8 नहीं, 2 1 नहीं, 2 सही है, ठीक है। इनेबल ऑटो प्ले कर देते हैं। ड्यूरेशन 8 सेकेंड, 8 मिली सेकेंड का था, ठीक है। एक्सिस हॉरिजॉन्टल वर्टिकल भी रख सकते हैं, लेकिन हमको हॉरिजॉन्टल रखना है, ठीक है। ये हो गया। और इस कैरोजल को ना हम लोग एक काम करते हैं, रैप कर देते हैं किसमें, इसमें रैप कर सकते हैं हम लोग रैप के अंदर, ठीक है। अब रैप के अंदर क्या करेंगे हम लोग, एक रो रखते हैं, रैप के अंदर रखेंगे इंसर्ट विजिट करके एक रो। अब इस रो को मैं करता हूँ इस साइड, वैसे एक मिनट मुझे रैप में रो रखना था, ये रैप है ना आपका, रैप के अंदर रखेंगे रो, ठीक है। अब इस रो को मैं करूँगा थोड़ा सा ऊपर, रैप में आता हूँ, ओके, ये रैप इसके अंदर है और इसके अंदर है ये,
सही नहीं लग रहा है ये मेरे को, रुक जाओ इसको मैं सही करता हूँ। समथिंग वेंट रॉन्ग, अच्छा भाई क्या रॉन्ग हो गया तेरा। चलो ये हमारा रैप है ना, रुक जाओ इसको मैं सही करता हूँ दोबारा। कैरोसेल के अंदर हमें क्या रखना था, एक रो रखना था, और वो मैं इसलिए रख रहा हूँ कि मैं एक बटन लगाना चाहता हूँ यहाँ पे। रैप करूँगा इसको रो में, नहीं इसको मैं रो में नहीं रैप कर रहा, मतलब इस कैरोसेल पे, ठीक है, मैं एक रखना चाहता हूँ इंसर्ट विजेट रो, जो कि नहीं होगा। इस पूरे कैरोसेल को मैं रैप कर देता हूँ पहली बात तो रैप के अंदर, ठीक है। अब इस रैप के अंदर मैं इंसर्ट विजेट करूँगा आइकॉन बटन। अब इस आइकॉन बटन को चाहूँ तो मैं चेंज कर सकता हूँ, एक मिनट रुक जाओ, इसको नहीं अभी भी नहीं सही हुआ। रैप में आते हैं, रैप का जो चाइल्ड अलाइनमेंट नहीं सही है इसका, icon button insert before insert after नहीं यार ये करना है हमें, इसको मैं थोड़ा सा ऊपर करना चाह रहा हूँ। कैरोसेल व्यू को नीचे लेके आऊँ क्या इसका, कोई इतना इसका कैरोसेल व्यू को ना इंसर्ट बिफोर नहीं, एक मिनट, ये जो रैप है इसको मैं थोड़ा सा ऊपर करूँगा ज़्यादा सही रहेगा, लेकिन ये वो, एक, वो, क्या क्या? हम्म, वाई एक्सिस पर थोड़ा चेंज करते हैं यहाँ पे, देखते हैं चेंज हो जाएगा अगर कोई, कोई भी चेंज नहीं हो रहा है ये, कोई बात नहीं। इसको हम लोग को करना था साइड में, इस पहले आइकॉन बटन हटाएं यहाँ से। इस रैप के अंदर क्या है, कैरोसेल है, और इसके अंदर रखेंगे रो एक, ठीक है। थोड़ा सा ऊपर करने सोच रहा हूँ लेकिन ये ऊपर नहीं जा रहा है, कोई बात नहीं। रो को हम लोग आके इधर करें, ओके। ये आपका रो रैप नहीं हो रहा है, ठीक है, कोई बात नहीं। इसको अगर मैं उठा भी नहीं पा रहा ना इसको, मेन चीज़ तो यही है, इसका ये उठ नहीं रहा, नहीं तो यहाँ पे आ जाता आराम से, ये जो कहीं और चला गया, छोड़ो इसको, ठीक है। इससे अच्छा हम लोग एक काम कर सकते हैं, जितना मैंने अभी सब किया है इतना टाइम वेस्ट करके, उससे अच्छा करते हैं यहाँ पे क्या, जो आपका एक कैरोजल है ना, कैरोजल को मैं रैप कर देता हूँ। पहली बात तो विड्थ हटाओ, विड्थ आप इसकी दे दो टेन, मतलब परसेंट के हिसाब से दे रहा हूँ मैं, ठीक है। ये हो गई विड्थ इसकी। इसको रैप कर लो किसमें, एक कंटेनर में, ठीक है। अब कंटेनर आ गया हमारे पास, कंटेनर आ गया। और जो कैरोजल है, कैरोजल का व्यू प्रो जो फ्रैक्शन है उसको नाइन, इसको फिर मैं वन कर दूँ, ठीक है, ये वन हो गया इसका। अब कंटेनर को, कंटेनर के ऊपर हम लोग क्या कर सकते हैं, एक इंसर्ट विजिट करता हूँ रो का, रैप कर देते हैं, ठीक है। इसमें आते हैं, इसको नीचे करूँगा, मतलब बीच में आएगा ये, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। इसको हम लोग इस टैग में आते हैं, इस टैग को करेंगे सेंटर, ठीक है। ये सेंटर हो गया स्टैक। और अब जो इमेज है उसको मैं थोड़ा कर देता हूँ छोटा, विड्थ हाइट, हाइट भी हंड्रेड करो इसकी, विड्थ भी हंड्रेड कर दो, ठीक है। और अब जो व्यू पोर्ट फ्रैक्शन है आपका कैरोजल का, उसको थोड़ा सा कम करो, वन पॉइंट नहीं पॉइंट फाइव, ठीक है, नहीं पॉइंट फाइव नहीं पॉइंट नाइन, चलो ये सही है। इसमें रखो आप आइकॉन बटन, आइकॉन बटन इधर, फिल कलर क्या होगा, प्राइमरी कलर होगा, ठीक है। और सेम चीज़ डुप्लीकेट करो आप, इसको कर दो इस साइड में, और कैरोजल का थोड़ा कोई साइज इसकी थोड़ा कम करो यहाँ पे, ये सही है, अब काफ़ी सही लगेगा ये। यहाँ पे वन करो आप, ठीक है, ये वन हो गया। और जो कैरोजल में आ जाओ वापस, ये आप इसको थोड़ा सा करो छोटा, ठीक है। जो कंटेनर है, कंटेनर की जो विड्थ है उसे आप और चेंज करो यहाँ से, कंटेनर की विड्थ चेंज हो गई यहाँ से, ठीक है। अब कैरोजल को थोड़ा सा और चेंज करो, कैरोजल भी हल्का सा चेंज करना है हमें। कैरोजल पे आ जाते हैं, कैरोजल देखो इसी तरह आपको ऐप बनाना पड़ेगा, ठीक है। कोई भी वेबसाइट बनाओगे तो इतना टाइम लगेगा बनाने में। अगर आप बोर हो रहे हो तो कोई बात नहीं, वीडियो को बंद कर लो, थोड़ा सा देर घूम के आओ, उसके बाद फिर से बनाने बैठो। Zero point nine, zero point three eight nine, ठीक है। वैसे ऑटो प्ले तो मैंने ऑन करके रखा हुआ है, तो इसकी ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी, मैं ऑटो प्ले बंद कर देता हूँ। थोड़ा सा व्यू पोर्ट फ्रैक्शन जो है नाइन, चलो इतना सही है, है ना। और ज़रा मैं कैरोजल व्यू को एक चीज़ और कर सकता हूँ, इस पर कैरोजल व्यू है ना ये वाला, इसको मैं थोड़ा सा नीचे कर दूँ, लेकिन ये आपका सही नहीं रहेगा।
ये सही है, ठीक है। चलो अब सही हो गया ये। यहाँ पे कर देते हैं लेफ्ट और यहाँ पे कर देते हैं राइट, ठीक। चलो ठीक है, अब इसी से सेम चीज़ को मैं करूँगा कॉपी, यहाँ पे करूँगा पेस्ट, यहाँ पे भी करूँगा पेस्ट, इसको भी करूँगा पेस्ट यहाँ पे, और इस चीज़ को भी करूँगा पेस्ट, ठीक है।
तो पिछली वीडियो में मैंने आपको ये बता दिया था कैसे बनाना है डैशबोर्ड और प्रोडक्ट वाला पेज। अब चलते हैं ऑर्डर लिस्ट के ऊपर, जहाँ पे जितने भी ऑर्डर्स आए हैं हमारे, जैसे जितने भी ऑर्डर्स हमारे वेबसाइट पे आए हैं उनको शो करने के लिए ऑर्डर लिस्ट का यूज़ करेंगे हम लोग। तो यहाँ पे आता हूँ, एक फ़ोल्डर क्रिएट कर लेता हूँ, ठीक है, पहले प्रोडक्ट नाम से, क्योंकि हमको इसको स्टोर करना होगा प्रोडक्ट वाले में, ठीक है। जो प्रोडक्ट पेज है उसको मैं स्टोर कर लेता हूँ आपके प्रोडक्ट वाले फोल्डर में, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करता हूँ, अब क्रिएट करेंगे हम लोग यहाँ पे ऑर्डर, ऑर्डर पे ऑर्डर लिस्ट कर लेते हैं, या तो फिर सीधे ऑर्डर ही करता हूँ, ठीक। क्रिएट फोल्डर करता हूँ और यहाँ पे क्रिएट करूँगा एक नया पेज। यहाँ पे ब्लैंक करते हैं, इसको लिखते हैं ऑर्डर लिस्ट। ऑर्डर हो गया, लिस्ट हो गई, ठीक है। क्रिएट पेज कर लेते हैं यहाँ से। इसको हटाता हूँ क्योंकि हमारे पास यहाँ से पहले, पहले से ही हमारे पास एक ऐप बार बना हुआ है। तो चलिए अपना ऐप बार उठा लेते हैं। ये वाला हमारा ऐप बार है, यहाँ पे रखेंगे इसको, ठीक है। और यहाँ पे क्या रखूँगा, एक रो ले लूँगा। रो क्यों ले रहा हूँ आपको पता है, जब मैं इसको एक्सपेंड करूँगा तो यहाँ पे मैं आराम से साइड बार रख सकता हूँ, ठीक है। अब रखते हैं यहाँ पे साइड, साइड बार मेन्यू रख देते हैं, ठीक। और इस मेन्यू में हम लोग क्या पास करेंगे, ऑर्डर लिस्ट का पेज, ऑर्डर लिस्ट, ठीक है। ये हो गया हमारा। तो इसमें आते हैं और चेक करते हैं कि जो हमारा साइड बार मेन्यू है उसके अंदर जो कंटेनर लगा हुआ है वो जो कलर चेंज होगा उसका ऑर्डर लिस्ट के हिसाब से ही होगा ना। हाँ, यहाँ पे ऑर्डर लिस्ट के हिसाब से ही हो रहा है, ठीक है। ये हो गया आपका। और वैसे ये बहुत चिपका हुआ लग रहा है, आप देखो यहाँ पे ये बहुत ज़्यादा चिपका हुआ लग रहा है। एक काम करते हैं, स्टार्ट में स्पेसिंग कर देता हूँ टेन की, ठीक है। वैसे इसमें भी करूँगा टेन स्पेस करूँगा इसको, इसमें पहले से है, कोई बात नहीं। हम लोग रो फिर से इसमें आते हैं, इसमें भी हम लोग दे देते हैं टेन की स्पेसिंग। जो ये रो है उसमें टेन स्पेस रहेगा, इसमें भी टेन स्पेस कर देता हूँ और कैलेंडर में भी टेन स्पेस हो जाएगा, ठीक है। चलो अभी काफ़ी सही लग रहा है ये। अगर मैं थोड़ा सा इसको और छोटा करूँ, देखता हूँ यहाँ पे छोटा करते हैं और थोड़ा सा ये स्टॉक का के जो है वो हट जा रहा है, तो ठीक इतना सही है। फिर से आते हैं अपने ऑर्डर लिस्ट वाले पेज पे, ठीक है। ये है हमारा ऑर्डर लिस्ट वाला पेज। और अब हमको यहाँ का जो मेन कंटेंट है उसे क्रिएट करना है। तो मेरा प्लान है कि मैं इसको एक लिस्ट के फॉर्म में फॉर्म में ही क्रिएट करूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, एक नॉर्मल सा पहले तो मैं कॉलम रखूँगा, ठीक है। कॉलम को दे देता हूँ मैं यहाँ पे पैडिंग टेन की सभी साइड से, और कर देता हूँ पूरा इसको एक्सपेंड, ठीक। एक्सपेंड हो गया। अब दोबारा चलता हूँ प्रोडक्ट पेज के ऊपर और ये जो रखा हुआ है टेक्स्ट, इसको करता हूँ कॉपी। कॉपी करने के बाद यहाँ पे आऊँगा और इसको कर दूँगा मैं पेस्ट, ठीक है। ये मैं कर देता हूँ ऑर्डर।
ऑर्डर लिस्ट हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे मैं रखूँगा डाटा टेबल, क्योंकि लिस्ट में हमें मतलब डाटा टेबल टाइप का ही शो करना होगा ना, तो इसको हम लोग डाटा टेबल रखेंगे। यहाँ पे यहाँ पे क्लिक करता हूँ, ले लेता हूँ डाटा टेबल, ठीक है। यहाँ पे हमारा डाटा टेबल आ गया है और इसको अब कस्टमाइज़ करेंगे हम लोग। थोड़ा सा दे देता हूँ आइटम स्पेस ट्वेंटी का, ठीक है। एंड स्पेसिंग दे देता हूँ ट्वेंटी का, स्टार्ट स्पेसिंग ट्वेंटी का नहीं, सही है। चलो ये हो गया। अब यहाँ पे आएंगे, हेडर रो का कलर हम लोग डिफाइन करते हैं, क्योंकि हमारे पास जो हेडर रो का कलर है हमें वो वाइट ही रखना है, तो यहाँ पे मैं सीधे वाइट चूज़ कर लेता हूँ। प्राइमरी बैकग्राउंड, वैसे प्राइमरी बैकग्राउंड मैच कर रहा है इससे, तो एक काम करते हैं इसको कर लेते हैं सेकेंडरी बैकग्राउंड, ठीक है। वाइट हो जाएगा, रो का कलर सही है। अल्टरनेट कलर क्या करेंगे हम लोग अब, यहाँ पे सेकेंडरी बैकग्राउंड अगर मैं करता हूँ अल्टरनेट कलर तो सब वाइट हो जा रहा है। ओके, रो कलर में कुछ और रख लेता हूँ, जैसे बॉर्डर कलर, ये देखो, हम्म, वैसे ये ज़्यादा ख़राब लग रहा है। एक काम करते हैं सबको वाइट ही रख लेते हैं ना, वाइट काफ़ी सही रहेगा। और जो हेडर वाला कलर है उसको हल्का सा कुछ और कलर दे देते हैं। मान लो इसको मैं ये कर देता हूँ, ठीक है। और जो अल्टरनेट कलर है उसको मैं प्राइमरी बैकग्राउंड कलर कर दूँ, नहीं सेकेंडरी बैकग्राउंड। और रो का जो कलर है, नहीं अल्टरनेट नहीं, ये सही नहीं है। और हेडर का थोड़ा सा मुझे चेंज करना होगा हेडर में, तो हेडर का मैं क्या करूँ, एक मिनट सेकेंडरी टेक्स्ट रखता हूँ तो ज़्यादा ख़राब हो जाएगा। और हम्म, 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 नहीं सही नहीं लग रहा है ये, अभी भी सही नहीं है ये। एक काम करें थोड़ा सा इसको और कम करते हैं, है ना। इसको मैं हल्का सा नीचे लेके आता हूँ, यूज़ कलर करते हैं। वैसे गंदा लग रहा है यार ये, हम्म, सेकेंडरी टेक्स्ट ख़राब लगेगा। एक्सेंट में ये पूरा मैच कर जा रहा है बैकग्राउंड से। या हेडर कलर को मैं प्राइमरी करूँ तो ये पीछे वाले बैकग्राउंड से मैच कर जा रहा है। ओके, ज़रा देखता हूँ प्रोडक्ट में क्या रखा है, मैंने वाइट रखा है, ठीक है। तो हेडर कलर मैं वाइट ही कर देता हूँ, समझे। हेडर कलर वाइट रहेगा, इसको करता हूँ मैं प्राइमरी बैकग्राउंड कलर, ठीक है। अब ये थोड़ा सा सही लग रहा है, समझे, क्योंकि हेडर भी थोड़ा सा अलग लग रहा है। और एक काम करते हैं, यहाँ पे हम लोग वो डाल देते हैं डिवाइडर, हॉरिजॉन्टल डिवाइडर डाल देते हैं सब में। इसका जो कलर रहेगा वो रहेगा आपका सेकेंडरी कलर, ठीक है, सेकेंडरी टेक्स्ट का कलर रहेगा। ये हो गया। और ज़रा देखते हैं कि हेडर के नीचे का भी कुछ चेंज कर सकते हैं क्या हम लोग। हाँ ऑब्वियसली हम लोग चेंज तो कर सकते हैं हेडर के नीचे का। अगर इसको मैं छोड़ो, इसको रहने दो, बॉर्डर कलर दे देता हूँ इसको नीचे का, और ये भी जो है बॉर्डर कलर देता हूँ इसको भी, ठीक है। अब एक डाटा टेबल लग रहा है प्रॉपर ये, लेकिन आपको एक ध्यान रखना होगा कि जो डाटा टेबल है ना आपकी, ये आपको कहीं ना कहीं से कनेक्ट करना पड़ेगा बैकएंड से। तो एक काम करते हैं, क्योंकि ये आपका एरर बार बार आएगा, तो जनरेटेड डायनेमिकली दिखा रहा है ना ये, तो इसको हम एक काम करेंगे, यहाँ पे आते हैं और एक इनम क्रिएट कर लेते हैं, ठीक है। वैसे इनम की जगह हम लोग एक चीज़ और कर सकते हैं, यहाँ पे कांस्टेंट क्रिएट करते हैं, मंथ और रेवेन्यू नेम का हमारा क्रिएटेड था, और यहाँ पे मैं कर लेता हूँ ऑर्डर लिस्ट नाम से, ठीक है। स्ट्रिंग कर लेते हैं और ये रहेगा लिस्ट, क्रिएट कर लेते हैं। यहाँ पे इसमें आएंगे, इस पर क्लिक करेंगे और इसको हम लोग एक सैंपल, ठीक है, सैंपल है और कुछ नहीं है ये। सैंपल में आते हैं तो हमारे पास यहाँ मिल जाएगा कांस्टेंट, ये हो जाएगा ऑर्डर लिस्ट, ठीक है। कंफर्म करते हैं, ये हम डाल देते हैं यहाँ पे ऑर्डर लिस्ट। इससे क्या होगा कि जो हमारा एरर था वो सॉल्व हो जाएगा और हम लोग अपना यूआई वेब पे देख सकते हैं सही से। ये हो गया, हैज़ नो वैल्यू, कोई बात नहीं, हम लोग एक वैल्यू डाल देते हैं, जैसे आपका हो गया आईफोन 15, ठीक है। दूसरा मैं कर लेता हूँ आईफोन 14, 14 कर लेता हूँ, यहाँ पे पेस्ट करता हूँ, आईफोन 13 हो गया, ठीक है। अब जो हमारा एरर था वो भी रिमूव हो गया है। अब हमें यहाँ पे कई सारे कॉलम्स डालने होंगे, तो कॉलम्स क्या क्या होगा, सबसे पहले मैं कॉलम डाल देता हूँ यहाँ पे आईडी का, क्योंकि हमारा यहाँ पे आईडी शो होगा तो आईडी कर देता हूँ इसको, ठीक है। सेकंड कॉलम क्या होगा, प्रोडक्ट नेम का, प्रोडक्ट नेम, ठीक है, प्रोडक्ट नेम कर लेते हैं। थर्ड होगा एड्रेस, कि जो आपका प्रोडक्ट है वो कहाँ पे जा रहा है, एड्रेस हो गया। और भी हमें कॉलम्स डालने होंगे, जैसे कि आपका डेट हो गया, टाइप हो गया, स्टेटस। तो तीन तो हैं ही हमारे पास ऑलरेडी, ठीक है, तीन और डालने तो मैं कर देता हूँ सिक्स, ठीक है। यहाँ पे आता हूँ और यहाँ पे क्लिक करके क्या करूँगा, यहाँ पे रखता हूँ डेट, देन टाइप, और ये स्टेटस है हमारा, ठीक है। और जो ये कॉलम है इसका मैं जो फॉन्ट साइज है इसको थोड़ा सा बड़ा करता हूँ, सिक्सटीन कर देता हूँ कि दिखे हम लोग को, नहीं तो बहुत ज़्यादा छोटा दिख रहा था ये। एक काम करते हैं, पहले इसको मैं सेलेक्ट ऑल कर लेता हूँ इसको इस तरह से, ठीक है। और नीचे आता हूँ, यहाँ पे करता हूँ सिक्सटीन, ठीक। यहाँ पे आईडी डालना है हमको, प्रोडक्ट आईडी, तो अभी हम लोग डायनेमिक जनरेट कर सकते हैं इसको, मैं जीरो कर लेता हूँ मान लो। प्रोडक्ट नेम हमारा हो गया, यहाँ से दे देता हूँ ऑर्डर लिस्ट आइटम्स, ठीक है, कंफर्म करता हूँ इसको, और इसको भी मैं कर देता हूँ नोएडा, ठीक है। यहाँ पे हमें डेट डालना है तो सेवनटीन अप्रैल कर देता हूँ। टाइप क्या है, इलेक्ट्रिक। स्टेटस क्या है, एक्टिव या नॉन एक्टिव है, ये डालना है हमें। तो एक काम करते हैं, थोड़ा सा इसको अलग तरह से डिज़ाइन करते हैं ना, हटाता हूँ इसको इधर से और यहाँ पे रखता हूँ एक कंटेनर, ये कंटेनर रखा रखा देगा यहाँ पे। और इसको मैं करता हूँ थोड़ा सा बड़ा, पहले तो मैं स्क्रीन साइज़ थोड़ा बड़ा कर लूँ, उसके बाद इसको मैं क्या करूँगा, बॉर्डर रेडियस डालता हूँ यहाँ पे, ठीक है।
और इसको भी मैं जो आपका स्पेस है ना उसको थोड़ा सा ज़्यादा करता हूँ मैं, टेबल रो की हाइट बढ़ाता हूँ मैं, हाइट डाल देता हूँ अराउंड फिफ्टी या सिक्सटी की डालूँ, हाँ सिक्सटी की सही है। और इसको थोड़ा करता हूँ छोटा इधर से मैं ये, ठीक है, चलो ये सही है। और इसका जो परसेंटेज में रखूँगा ना मैं, तो परसेंटेज में डाल देता हूँ, थोड़ा सा और बड़ा करूँगा फाइव परसेंट, थोड़ा सा और बड़ा, हाँ सही है। इसको परसेंटेज में देना है तो इसको भी एक बार परसेंटेज में करके थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ इसको, ठीक है। अब जो यहाँ पे कलर होगा वो स्टेटस के हिसाब से होगा। जैसे मान लो अगर कंप्लीटेड है तो ग्रीन दिखाएगा, कंप्लीटेड नहीं है तो मतलब कंप्लीटेड नहीं है, प्रोसेसिंग में है तो वो ब्लू दिखाएगा, नहीं तो रेड दिखाएगा, ठीक है। तो हमारा बैकएंड से सारी चीज़ चेंज होगा, लेकिन मैं अभी डिज़ाइन कर रहा हूँ, सिर्फ डिज़ाइन पे फोकस करते हैं। मैं सिर्फ एक कलर डाल रहा हूँ अभी डिज़ाइन पे, ठीक है। तो फिल कलर में आता हूँ और सक्सेस का कलर लेता हूँ ग्रीन। एक काम करूँगा, इस पर आऊँगा, इसको मैं पहले करता हूँ पूरी ग्रीन, ठीक है, ग्रीन रहेगा ये, और इसको मैं कर देता हूँ हल्का ग्रीन, ठीक। ये सही लग रहा है, वैसे उतना ज़्यादा अच्छा लग नहीं रहा ये, या थोड़ा सा मैं और इसको सही करूँ, हल्का सा ग्रीन और ऊपर करें इसको, यूज़ कलर नहीं, ये भी सही नहीं है, ये थोड़ा सा सही लग रहा है लेकिन आँख में ज़्यादा चुभ रहा है ये, इसको थोड़ा सा और कम करें। चलो ये तो अब हल्का सा सही लग रहा है। एक काम करते हैं और हल्का सा कम करते हैं और इसको कम कर देता हूँ, इसको इधर करते हैं, ठीक है। ये काफ़ी सही लग रहा है। इसके ऊपर रखूँगा एक टेक्स्ट में, कॉपी करके यहाँ पेस्ट कर लेता हूँ, इसको कर लेता हूँ बीच में बिल्कुल, और जो ये है ना इसको मैं कर लेता हूँ सेमी बोल्ड ट्वेंटी, ठीक है। और ये रहेगा पूरा ग्रीन कलर का, सॉरी ये वाला ग्रीन नहीं, इसको पूरा ग्रीन करते हैं। नहीं ये ख़राब लग रहा है क्योंकि ये हल्का ग्रीन हो रहा है, डार्क ग्रीन चाहिए हमें, ठीक है। ये देखो सही लग रहा है ना, ठीक। यहाँ पे लिख दो कंप्लीटेड, कंप्लीटेड, ठीक है। अगर इसको कंप्लीटेड नहीं है तो आप इसको रेड भी कर सकते हो। वैसे ये काफ़ी बड़ा लग रहा है। एक काम और करते हैं ना, जो आपका ये टेबल का हाइट है, रो डाटा रो हाइट जो है उसको थोड़ा सा और चेंज करते हैं। मान लो मैं नाइन्टी का कर दे, एट्टी का कर देता हूँ, एट्टी नहीं नाइन्टी करता हूँ, ठीक है, सही लग रहा है। और अल्टरनेट कलर भी मैं एक काम करता हूँ ना, सही कर देता हूँ मैं इसको, जैसा है वैसे ही रहने देता हूँ। ये वाला नहीं, ये वाला उल्टा हो जाएगा। सेकेंडरी बैकग्राउंड करते हैं, रो कलर भी सेकेंडरी बैकग्राउंड करता हूँ, और जो ये है इसको कर देता हूँ प्राइमरी बैकग्राउंड, ठीक है। बस ये ऊपर से मैच कर जाएगा, तो ये दिक्कत है, ऐसे नहीं करना है हमें।
तो इसको मैं इधर हूँ, इसमें थोड़ा सा और चेंज कर देता हूँ मैं। या तो एक काम करते हैं ना, हेडर का कलर इसको प्राइमरी कर देते हैं, ठीक है। ये प्राइमरी कलर हो गया आपका। और एक काम करते हैं, जो ये टेक्स्ट रखा हुआ है सब, ये जितने भी टेक्स्ट रखे हैं ऊपर हेडर में, उसको मैं कर देता हूँ वाइट। सारी प्रॉब्लम ही सॉल्व हो जाएगी हमारी, ठीक है। चलो ये हो गया, ठीक। अगर आप इसको देखना चाहते हो कैसे चल रहा है तो आप इसको देख सकते हो। साइड बार मेन्यू में आते हैं और ऑर्डर लिस्ट में आता हूँ। यहाँ पे एक एक्शन बनाऊँगा ऑर्डर लिस्ट में, कहाँ पे नेविगेट करके जाएगा ऑर्डर लिस्ट वाले पेज पे। सेव करता हूँ और यहाँ पे क्लिक करके मैं पब्लिश करूँगा, ठीक है। अभी एक ये नया फीचर आया है आपके FlutterFlow के अंदर, जिसका मैं वीडियो एक पार्टिकुलर बना के बता दूंगा कि किस तरह से आपको इसको यूज़ करना है अगर आप मैक ओएस चला रहे हो तो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, जब तक ये बनता है तब तक हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, प्रोडक्ट स्टॉक में आते हैं, ठीक है। हमारी बिल्ड जो थी वो रेडी हो चुकी है, तो अब मैं इस पर क्लिक करके चेक करता हूँ कि कैसा दिख रहा है, ठीक है। तो ये देखो हमारा ये डैशबोर्ड था, ठीक है। और मैंने यहाँ पे ग्राफ नहीं शो किया था, जैसे आपको पहले वीडियो में पता होगा कि ग्राफ हमारा सही से बन नहीं रहा था, ठीक है। तो प्रोडक्ट में देख लेते हैं, प्रोडक्ट भी सही से काम कर रहा है, ये भी सही है, ऑर्डर लिस्ट भी सही से काम कर रही है, ठीक। अब हमें आना है प्रोडक्ट स्टॉक पे, बट यहाँ पे जो आप इमेज देख रहे हो ये अभी लोड नहीं हुई है। तो इसको हम एक काम करते हैं ना, एक बार हम लोग फिर से इसको पब्लिश करते हैं, ठीक। इस पर क्लिक करके मैं दोबारा इसको पब्लिश करता हूँ। तब तक चलते हैं हम लोग अपने प्रोडक्ट स्टॉक वाले पेज पे। यहाँ पे क्लिक करके एक मैं नया पेज इंटर करता हूँ, प्रोडक्ट स्टॉक, ठीक। ओ सॉरी कट गया, यहाँ मैं फिर से करता हूँ, प्रोडक्ट स्टॉक करते हैं, क्रिएट पेज करते हैं, ठीक है। और यहाँ से मैं एक नया फोल्डर भी क्रिएट कर लेता हूँ, प्रोडक्ट, ये ऑलरेडी क्रिएटेड है, ओके। तो मैं इसको उठा के रख देता हूँ प्रोडक्ट स्टॉक वाले, मतलब जो प्रोडक्ट नाम से हमारा जो फोल्डर है उसमें प्रोडक्ट स्टॉक वाला जो पेज है उसको उठा के रख देता हूँ, ठीक। ये हो गया। और हमें सेम काम करना है, हमें जो हमारा ऐप बार है और साइड बार है उसको इस पेज में रखना है। यहाँ पे आता हूँ, साइड में आता हूँ, यहाँ पे क्लिक करूँगा, ठीक है। देन आएंगे ऐप बार में, ऐप बार के बाद क्या करेंगे, यहाँ पे रखेंगे एक रो, रो को मैं करूँगा फुल एक्सपैंड। एक्सपैंड करने के बाद रख दूंगा साइड बार मेन्यू। इस साइड बार मेन्यू का मैं नाम दे दूंगा क्या, प्रोडक्ट स्टॉक। अभी आप देखो कि यहाँ पे स्टॉक का सी दिख रहा है सिर्फ, है ना। तो यहाँ पे आते हैं साइड बार मेन्यू में और थोड़ा सा इसको मैं चेंज करता हूँ। अब देखते हैं कि कैसा दिख रहा है यहाँ पे। अभी भी सही दिख नहीं रहा है, कोई बात नहीं, अभी उसको सही कर देंगे, ठीक है। ये इसका आपका इशू था, चलो ये सही हो जाएगा। जब भी आप बिल्ड रिलीज़ करोगे तो वो सही आएगा आप में।
ठीक है, आप यहाँ से ये भी चूज़ कर सकते हो। चलो कोई बात नहीं, इसमें आते हैं और इसको हम लोग करते हैं कॉलम, कॉलम पे क्लिक करते हैं यहाँ पे और इसको करते हैं पैडिंग थोड़ा सा। ठीक है, ये पैडिंग हो जाएगी आपकी। पैडिंग होने के बाद इसको मैं कर दूंगा फुल एक्सपेंड और सेम काम हम लोग करेंगे जो इसमें किए थे। इसी चीज़ को मैं एक काम करता हूँ, कॉपी ही कर लेता हूँ। ठीक है, प्रोडक्ट स्टॉक में आएंगे, इसको हटाते हैं और यहाँ पे रख देते हैं। ठीक, यहाँ पे रखते हैं प्रोडक्ट, प्रोडक्ट स्टॉक। ठीक है, ये हो गया। और यहाँ पे हमें क्या रखना होगा, प्रोडक्ट का इमेज। यहाँ पे आ जाता हूँ, लिखता हूँ प्रोडक्ट, प्रोडक्ट इमेज। ठीक है, प्रोडक्ट नेम सही है। अब हमें यहाँ पे रखना होगा कैटेगरी, कैटेगरी रखते हैं यहाँ पे। देन हमें रखना होगा प्राइस, उसके बाद अवेलेबल कलर, नहीं प्राइस हो गया। ठीक है, पीस, पी आई, या तो क्वांटिटी कर लो, पीस मत रखो, क्वांटिटी I T Y. ठीक है, देन कलर। ठीक है, और एक और यहाँ पे कॉलम ऐड कर लो, सेवेंथ कॉलम जो होगा एक्शन का, मतलब डिलीट करना है अगर तो यहाँ से आप डिलीट कर सकते हो उसे। यहाँ पे आ जाओ, टेक्स्ट कलर को कर लो वाइट और यहाँ पे एक एक्शंस में बटन रख लो। ठीक है, यहाँ पे क्या इंटर करना होगा आपको, दो बटन इंटर करनी है, तो आइकॉन बटन ले सकते हो आप। तो मैं सबसे पहले रखता हूँ यहाँ पे कंटेनर एक। ठीक है, कंटेनर रखता हूँ, कंटेनर करता हूँ छोटा, थोड़ा सा इसको करता हूँ इधर, बॉर्डर रेडियस डाल देते हैं इसमें अराउंड टेन का। ठीक है, फिर बैकग्राउंड कलर करते हैं, ये हो गया, थोड़ा चेंज करते हैं इसको। ठीक है, यहाँ पे एक रो डाल देता हूँ, पैडिंग दे दूँगा टू की। यहाँ पे एक और रो डालते हैं, रो नहीं डालेंगे मतलब डिवाइडर डालते हैं, वर्टिकल डिवाइडर करता हूँ, इसको मैं कर दूंगा बीच में, है ना, ये बीच में आ गया आपका। और इसको मैं कर देता हूँ क्या, प्राइमरी बैकग्राउंड, थोड़ा सा विड्थ भी सही कर दूँ इसका, थिकनेस भी, थोड़ा स्क्रीन का जो साइज़ है उसको चेंज करता हूँ, देखता हूँ कहाँ पे क्या चेंज हो रहा है। ये आपका सही से चेंज नहीं हो रहा है, कोई बात नहीं, इसको तो सही करते हैं। एक काम करते हैं, जो आपका ये कंटेनर है ना, इसको हम लोग फिल कलर करते हैं, बॉर्डर कलर नाम से जो है, और जो बीच वाला है इसे हम लोग क्या करेंगे, सेकेंडरी बैकग्राउंड करते हैं, और हाइट जो है इसको हटा देता हूँ यहाँ से, जिससे कि ऊपर नीचे दोनों हाइट आ जाए, और रो क्या अभी जो पैडिंग उसको हटाता हूँ तो ये सही लगेगा। ठीक है, अभी डिफरेंट मतलब अलग अलग लग रहा है ना आपको, ऊपर से मैच कर रहा है, मतलब लग रहा है कि ऐसे थोड़ा सा सेपरेटेड है एक दूसरे से, है ना। चलो ठीक है, और इसमें क्या रखना है हमें, आइकॉन रखना है, तो आइकॉन रख लेते हैं। यहाँ पे एक आइकॉन रखता हूँ और इसको कर दूंगा डुप्लीकेट, इसको एक यहाँ पे रखता हूँ।
ठीक है। और दोनों के बीच में अच्छा खासा स्पेस दे दूंगा मैं। इसको रखते हैं हम लोग, और ये रहेगा आपका किसका, एडिट का। एडिट का आइकॉन रखते हैं इसको, यहाँ पे क्लिक करेंगे, एडिट पे हो जाएगा हमारा, और ये हो जाएगा डिलीट पे, ठीक है। ये हो गया आपका। डिलीट का कलर दे देते हैं, इसको कलर दे देता हूँ मैं रेड, और ये जैसा है वैसे ही रहने देते हैं इसको, ठीक। और यहाँ पे हमें इमेज रखना है, तो इमेज में आता हूँ, इसको हटाता हूँ मैं यहाँ से और रखता हूँ इमेज। यहाँ पे रखेंगे इमेज, ठीक है। ये हमारा इमेज हो जाएगा। थोड़ा सा और बड़ा करता हूँ, बॉर्डर रेडियस भी चेंज करते हैं हम लोग इसका, अराउंड टेन का सही है। जो हमारा ये आपका विड्थ है, इस पर हटाता हूँ इसको, विड्थ फाइव, हाइट टू फाइव सही है। थोड़ा सा चेंज करते हैं, ऊपर करते हैं थोड़ा सा इसको, और ये जो रहेगा थोड़ा इधर कर लेते हैं, ठीक है। ये सही है आपका। बस ये भी क्रिएट हो गया है। कलर्स हमें डालना होगा, तो कलर्स के लिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे रो रखेंगे, ठीक है। और यहाँ पे रो के अंदर क्या रखेंगे, कंटेनर्स, और ये जो कंटेनर रहेगा सर्कल में रहेगा, ठीक है। और जिसका डायमीटर मैं छोटा छोटा कर देता हूँ, डिफरेंट डिफरेंट कलर्स फिल कर देते हैं हम लोग यहाँ पे, जो कि आपका बैकएंड से आएगा, तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अभी मैं बैकएंड ही बनाऊँगा इसका अगले वीडियोज़ में, ठीक है, जब ये कंप्लीट हो जाएगा पूरी तरह से। ये डाल देते हैं, और यहाँ पे एक और कलर डाल देता हूँ, मान लो येलो कलर है, ठीक है। चलो ये भी आपका क्रिएट हो गया। लेकिन आप एक चीज़ देखो ना, थोड़ा सा ख़राब लग रहा है, पता नहीं क्यों मेरे को पता है, यहाँ पे सब ऊपर ऊपर से वाइट लग रहा है, नीचे से ग्रे लग रहा है। तो एक काम करता हूँ मैं ज़रा, इसको मैं करता हूँ सेकेंडरी, और जो ये आपका ऐप बार का कलर है, अगर उसे मैं साइड बार मेन्यू का कलर है और ऐप बार कलर में चेंज करूँगा तब देखता हूँ कैसा लगता है। ये प्राइमरी बैकग्राउंड करते हैं इसको, और इस कलर क्या करेंगे, प्राइमरी बैकग्राउंड। अब ज़रा देखूँ कैसा लग रहा है ये। नहीं, अभी भी ये सही लग नहीं रहा है, है ना, नहीं अभी भी सही नहीं लगा, जैसे था वैसे रहने देते हैं इसको हम लोग, ठीक है, जैसे था वैसे ही रहने देते हैं। बट थोड़ा सा चेंज करेंगे हम लोग, अगर आपको अच्छा नहीं लग रहा है तो मैं थोड़ा सा चेंज करूँगा इसे, क्योंकि ये ऑब्वियसली मेरे को भी अच्छा लग नहीं रहा है, ठीक है। पर कोई बात नहीं, अभी जैसा है वैसे रहने देते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं। इसमें क्या करना है अब हमें, और इनबॉक्स क्रिएट करना है, ठीक है। इनबॉक्स का जो डिज़ाइन है, मतलब मतलब जहाँ पे यूज़र्स का मैसेज आएगा उसे क्रिएट करना है। देन इसके बाद हमें एक पेज और क्रिएट करना पड़ेगा जहाँ से हम लोग क्लिक करके प्रोडक्ट ऐड भी कर पाएँ, ठीक। तो वो हो सकता है मैं दूसरी वीडियो में क्रिएट करूँ, लेकिन इस वीडियो में मैं इनबॉक्स पूरा कंप्लीट कर देता हूँ। एक बार इसको हम लोग क्लिक करके पब्लिश करते हैं, और जो पुराना हमारा जो हमारा सॉरी पब्लिश हुआ था उसको हम लोग एक बार चेक करते हैं।
इसमें आता हूँ जहाँ पे हमारा ओपन हुआ है, इस पर क्लिक करके मैं फिर से देखता हूँ। यहाँ पे हमारा लोगो आ गया, ठीक है। देन ऑर्डर लिस्ट में आते हैं, प्रोडक्ट स्टॉक काम नहीं करेगा अभी और सब कुछ सही चल रहा है, ठीक है। लेकिन ये ज़्यादा क्लस्टर्ड लग रहा है, मतलब बहुत बड़ा बड़ा लग रहा है ना। तो एक काम करते हैं, थोड़ा सा इसको छोटा करते हैं। इसमें आएंगे, साइड बार मेन्यू में आते हैं, जो ये आपका टेक्स्ट है ना वो काफ़ी बड़े बड़े में है, तो इसको मैं करता हूँ एटीन, इसको मैं करता हूँ ट्वेंटी फाइव और सबको ऐसे करूँगा मैं, इसको भी एटीन करूँगा, इसको भी एटीन, ये भी वन एट में रहेगा, सब एटीन कर देता हूँ मैं, ठीक है। इस पर क्लिक करते हैं, यहाँ पे, यहाँ पे, ये, ये, सॉरी ये आई थिंक, अच्छा नहीं ऐसे नहीं, इसको रो है, एक ये आइकॉन है, ये आइकॉन, ये आइकॉन और ये आइकॉन जो है इसको मैं कर लेता हूँ ट्वेंटी एट, ठीक है। तो और अगर मैं कम करूँगा तो कोई दिक्कत नहीं होगी मुझे। थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं, जिसका ट्वेंटी फाइव था, सॉरी इसको मैं थोड़ा सा और करता हूँ सही, ये ट्वेंटी फाइव था, इसको मैं और छोटा करूँगा, यहाँ पे करते हैं ट्वेंटी फाइव, ठीक है। और इसको मैं थोड़ा सा और छोटा कर सकता हूँ, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा सा इशू आ रहा है, चलो सही है। डैशबोर्ड में आते हैं तो ये भी काफ़ी सही हो गया। और जो आपका ऐप बार है ना उसे भी मैं थोड़ा सही करता हूँ कि बहुत बड़ा बड़ा लिखा हुआ है ये। फाइव परसेंट हाइट थोड़ा छोटा करते हैं इसको, सही है। ये थ्री परसेंट, ठीक है, थर्टी नहीं ट्वेंटी फाइव करो इसको आप, ये भी ट्वेंटी फाइव में रहेगा, ये भी ट्वेंटी फाइव में रहेगा, ठीक है। और जो ये आपका कंटेनर है एट पॉइंट एट नाइन परसेंट, इसका थोड़ा और कम करते हैं, है ना। जैसे सर्च मी का यहाँ पे बहुत छोटा हो जा रहा है, लेकिन यहाँ पे रखने की ज़रूरत है नहीं। देखो आप, आ, चलो कोई बात नहीं, एक बार मैं एक बार मैं इसको काम करता हूँ ना, एक बार पब्लिश करके देखता हूँ। अभी तो एक चीज़ पब्लिश हुई है आपकी, वो मैं भी देख लेता हूँ एक बार क्लिक करके यहाँ पे। देखो क्या होगा ना कि आपको प्लेटफॉर्म के हिसाब से डिज़ाइंस में थोड़ा चेंज करना पड़ेगा, जिसमें हम लोग मीडिया क्वेरी विड्थ लगाते हैं और मीडिया क्वेरी हाइट लगाते हैं कोड करते समय, लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ फीचर है नहीं हमारे पास। थोड़ा सा आपको ध्यान रखना पड़ेगा सभी डिज़ाइंस के लिए, ठीक है। चलो ये हो गया। प्रोडक्ट स्टॉक अभी भी नहीं हुआ, कोई बात नहीं, इसको हम लोग फिर से रिफ्रेश कर लेते हैं। चलो कोई बात नहीं, कैशेज सेव कर रहा है और ये पब्लिश तो हो गया है, सही से काम कर रहा है यहाँ से। दोबारा मैं इस पर क्लिक करके आ जाता हूँ।
नहीं, प्रोडक्ट स्टॉक काम नहीं कर रहा, कोई बात नहीं। यहाँ पे एक बार मैं कुकीज़ और साइट डाटा जो है उसको रिमूव करता हूँ, डन करता हूँ, फिर से रिलोड करते हैं इसको। ओके, कोई बात नहीं। यहाँ पे हमने हो सकता है प्रोडक्ट स्टॉक का हमने वही नहीं बनाया हो। हाँ, साइड बार मेन्यू से नेविगेशन का, हाँ मैंने कहा था ना प्रोडक्ट स्टॉक का नहीं बना हुआ है, कोई बात नहीं, इसका भी बन गया, ठीक है। अब चलते हैं इनबॉक्स पे, जहाँ पे मैसेज रिसीव होंगे। चलता हूँ इनबॉक्स पे, तो इनबॉक्स बनाना शुरू करता हूँ। सबसे पहले यहाँ पे मैं पेज ऐड कर दूँ, सॉरी फोल्डर ऐड कर दूँ इनबॉक्स नाम से, ठीक है। और अब हमें पेज क्रिएट करना होगा इनबॉक्स का, तो यहाँ पे क्लिक करता हूँ और एक पेज क्रिएट करता हूँ इनबॉक्स नाम से, इनबॉक्स, ठीक है। और इसको बनाने का प्लान ऐसा है ना कि इसको जैसे जीमेल होता है वैसे बनाऊँ, तो वैसे ही बनाते हैं हम लोग। इसमें यहाँ पे क्लिक करते हैं, उसके बाद यहाँ पे क्लिक करके सबसे पहले हमें क्या करना होगा, ऐप बार रखना है, ठीक है। फिर यहाँ पे क्या रखना होगा, रो, रो को मैं करूँगा फुल एक्सपेंड, यहाँ पे रखूँगा फिर से साइड बार मेन्यू, ठीक है। और यहाँ पे मैं रख डाल दूँगा इनबॉक्स। आपको पता है ये मैं क्यों डाल रहा हूँ, आपको अगर नहीं पता है तो आप पहला वाला वीडियो देख, देख सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पे थोड़ा सा हिंट दे देता हूँ। मैंने इसमें एक पेज कंपोनेंट पैरामीटर बनाया हुआ है, मतलब जैसे आपका पेज में पेज पैरामीटर होता है वैसे कंपोनेंट्स में कंपोनेंट पैरामीटर होता है, जिससे कि मैं ये डिफाइन कर रहा हूँ कि अगर यूज़र इस पेज पे है तो ये वाला जो इसका बैकग्राउंड में है वो ब्लू हो जाए। जैसे यहाँ पे देखो इस पेज पे है तो ये ब्लू हो गया, इस पेज पे आया तो ये ब्लू हो गया, ठीक है, जिससे कि यूज़र को ये पता लग पाए कि यार वो किस पेज पे है, ठीक है। इसलिए मैंने इसको पेज पैरामीटर पास करके चेक कराया हुआ है। अगर इसको आपको प्रॉपर से जानना है तो आप मेरी पिछली वाली वीडियो देखना, इसी के पिछली जस्ट पहले वाली वीडियो, उसमें मैंने इस चीज़ को अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है, ठीक है। जैसे यहाँ पे देखो प्रोडक्ट स्टॉक में देखना आप, ये भी यहाँ पे ऐसे हो गया, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा, यहाँ पे आते हैं और फिर से यहाँ पे हम लोग एक रखेंगे कॉलम। कॉलम को मैं थोड़ा करता हूँ पैडिंग अराउंड टेन की, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करना होगा, हमें रखते हैं दोबारा एक रो, एक रो रखेंगे। वो मैं रो क्यों रख रहा हूँ मैं दिखा रहा हूँ आपको। इसको मैं पहले कर लेता हूँ बड़ा, ठीक है। वैसे इसको मुझे एक्सपेंड करने की ज़रूरत नहीं है, हमको कॉलम को स्क्रॉलेबल करना होगा ना, तो हमें एक्सपेंड की ज़रूरत नहीं थी इसे। वैसे कॉलम को हमें नहीं जाने दो, इसको हम लोग एक्सपेंड ही रखते हैं, है ना, इसको एक्सपेंडेड रखते हैं। और एक काम करते हैं, यहाँ पे रखेंगे कंटेनर, ठीक है, कंटेनर कर देंगे फुल्ली एक्सपेंडेड, ठीक है। तो हमें विड्थ से कोई मतलब रहेगा नहीं है, अब हाइट से सिर्फ मतलब है, और हाइट कर देता हूँ मैं कितना, हंड्रेड परसेंट, ठीक है। ये हो गया आपका। अब मैं इसी चीज़ को करता हूँ डुप्लीकेट, तो दो आपका कंटेनर बन गया यहाँ पे। अब दोनों कंटेनर क्या करेंगे, फ्लेक्स डालता हूँ, ठीक है। फ्लेक्स दो करेगा तो ये थोड़ा सा इधर आ जाएगा और इसका जो साइज होगा वो छोटा हो जाएगा। थोड़ा सा और फ्लेक्स करते हैं इसके सामने हम लोग, मतलब फ्लेक्स करते हैं, राइट। ये तीन हो गया। अब एक काम करेंगे, रो के अंदर मैं क्या करूँगा, आइटम स्पेस कर दूंगा थर्टी का, तो ये आपस में अलग अलग लग रहे हैं, ठीक है। बॉर्डर रेडियस डालते हैं ट्वेंटी का बॉर्डर रेडियस, और इसका भी जो बॉर्डर रेडियस रहेगा वो ट्वेंटी का रहेगा, ठीक है। और क्या करना है हमें, कॉलम में रखना है एक ये वाली चीज़, मतलब टाइटल जो है कॉलम का। कॉलम में आते हैं, कॉलम में हम लोग करते हैं पेस्ट, तो इसको हम लोग करते हैं नीचे, इसको नीचे करते हैं, रुक जाओ, इसको ही ऊपर कर लेता हूँ, वैसे ये ऊपर ऐसे नहीं जाएगा तो इसे शिफ्ट ऊपर कर लेते हैं, ठीक है। और आइटम स्पेस कर देता हूँ ट्वेंटी का। वैसे थोड़ा सा और आइटम स्पेस करना चाहिए मेरे को, कोई बात नहीं, इसको हम थोड़ा सा और कर लेते हैं थर्टी का, ठीक है। ये सही है, थर्टी का आइटम स्पेस हो गया। और नीचे से भी स्पेस करूँगा मैं, एंड स्पेसिंग करूँगा टेन का, ठीक। थर्टी का नहीं सही है, ट्वेंटी फाइव का सही है, इतना सही है, है ना। थोड़ा साइड से और कॉलम बढ़ा लेता हूँ मैं, मतलब पैडिंग सॉरी बढ़ा लेता हूँ इसको। ये हो गया आपका, ठीक है। यहाँ पे मैं एक रखूँगा कॉलम, इसको भी दे दूँगा पैडिंग टेन की, टेन की नहीं तो फिफ्टीन की रखता हूँ, ठीक है। यहाँ पे रखते हैं बटन, इस बटन को जो विड्थ है इसकी बटन की, उसको मैं रखूँगा परसेंटेज में, अराउंड टेन परसेंट की विड्थ रख देते हैं। इसको एक्सपेंड कर देते हैं फुल्ली, इसको भी परसेंटेज रखता हूँ टेन नहीं, थोड़ा सा और छोटा करते हैं यहाँ तक, है ना। और फॉन्ट साइज ट्वेंटी, ठीक, ये हो गया आपका। और यहाँ पे मैं एक आइकॉन ऐड कर देता हूँ ऐड का, ये सही है आपका, ऐड हो गया ये। अब यहाँ पे क्या करेंगे, एक टाइटल रखेंगे, इसको मैं करता हूँ कॉपी, यहाँ पे करता हूँ पेस्ट, आइटम स्पेस करता हूँ टेन का आइटम स्पेस रहेगा, थोड़ा सा इसको करेंगे कम, अराउंड ट्वेंटी का। माई मैसेजेस कर लेते हैं, ठीक है, माई मैसेजेस हो गया। उसके बाद यहाँ पे क्या रखना है हमें, जैसे हमारे जीमेल में होता है ना इनबॉक्स और स्टार्ट, सेंट, ड्राफ्ट, स्पैम, ये सारी चीज़ें, तो यहाँ पे उस चीज़ को हमें रखना है। तो एक काम और करता हूँ, थोड़ा सा स्पेस और कर देता हूँ ट्वेंटी का, ठीक है। और यहाँ पे रखूँगा एक रैप। अब मैं रैप क्यों रख रहा हूँ कि आपस में वो थोड़ा सा क्लस्टर्ड रहे, ठीक है। मतलब अब देखो मैं यहाँ पे अगर कॉलम के कॉलम में मैं आइटम स्पेस डाल दे रहा हूँ तो ये इस चीज़ों में हो जाएगा, तो वो जो चिपका हुआ लगे, मतलब अभी मैं एक्सप्लेन करता हूँ उस चीज़ को, ठीक है। अभी ऐसे नहीं एक्सप्लेन कर पाऊँगा मैं, उसको सही से बताता हूँ अभी। ये देखो, इसको मैं थोड़ा सा जो हाइट है ना इसकी मैं करता हूँ फोर फाइव करता हूँ, ठीक है। और जो विड्थ है इसकी उसको मैं टेन अगर थोड़ा सा और बढ़ा दूँ विड्थ, इतना सही है, थोड़ा सा नीचे कर लेते हैं, ठीक। डुप्लीकेट करता हूँ, वैसे डुप्लीकेट करने से पहले एक काम करते हैं, थोड़ा सा बॉर्डर विड्थ बॉर्डर रेडियस डाल देता हूँ टेन का, डुप्लीकेट करते हैं, ये डुप्लीकेट हो गया, डुप्लीकेट हो रहा है। और बॉर्डर कलर जो है ना वो भी मैं सही से डाल देता हूँ, जिससे कि आपको दिखे कि क्या चेंज हो रहा है। चलो 3 हो गया, 3 3 6 1 7 चाहिए हमें, 1 2 3 4 5 6 7, ठीक है। अब ये देखो, अगर मैं इस चीज़ को बाहर रखता, ठीक है, तो ये सातों जो हैं आपस में 20 की स्पेस ले लेते, 20 का जो हमने स्पेस डाला था वो ले लेता। अब मैंने इसको रैप में इसलिए रखा है कि मैं यहाँ जब चाहूँ तब अपने हिसाब से स्पेस दे सकता हूँ। मान लो मैंने 10 का दिया तो ये 10 के स्पेस में आ जाएगा। मतलब अब इसका जो कॉलम से है ना, कॉलम का जो स्पेस है उसको उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ये आप, आप रैप में स्पेस दे सकते हो, ठीक है। इसको कॉलम से अब कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। मान लो कि मैं इसको हटा दूँ तो ये देखो इस टाइप से स्पेस आ जाएगा, ठीक है, जो कि काफ़ी ख़राब लग रहा है। अगर आप यहाँ पे लिखोगे तो काफ़ी ख़राब लगेगा ऐसे। तो इसलिए मैं ज़्यादातर रिकमेंड करता हूँ कि जब भी आपको कॉलम के अंदर कुछ ऐसे एलिमेंट्स दिख रहे हों जहाँ पे वो काफ़ी चिपके चिपके लग रहे हैं, मतलब आपस में पास पास में लग रहे हैं, तो आप हमेशा वहाँ पे रैप का यूज़ करके उन एलिमेंट्स को पास पास में कर लो और बाकी जो उसके बाहर के एलिमेंट्स हैं उनको दूर दूर कर लो आप कॉलम का आइटम स्पेस करके, ठीक है। तो रैप हो गया, थोड़ा सा और इसको मैं 13 कर लेता हूँ, सही है इतना। यहाँ पे कॉपी करते हैं, इसको मैं करता हूँ पेस्ट यहाँ पे। और लेबल्स का भी हमारे पास हमारे पास रहता है ना, लेबल्स कर लेते हैं इसको। अब लेबल्स में भी क्या क्या हमारे पास होता है, इसको मैं कॉपी करके यहाँ पे कर लेता हूँ पेस्ट। और जो ये चीज़ है इसको मैं कर लेता हूँ स्क्रॉलेबल। ऊपर चलते हैं, लेबल्स में बहुत सारी चीज़ें होती नहीं हमारे पास, तो एक यहाँ पे ऑप्शन डाल देंगे लेबल क्रिएट करने का। इसको मैं रैप कर लेता हूँ रो के अंदर, और यहाँ पे मैं एक आइकॉन बटन, सॉरी एक मिनट, हाँ, यहाँ पे मैं एफ करता हूँ और इसको आइकॉन बटन रखेंगे यहाँ पे। इसको मैं कर लेता हूँ इधर, और ये जो है आपका 10 करता हूँ इसको, ठीक है। इसको हटा देता हूँ यहाँ से मैं, क्लियर कलर, इस पर क्लिक करते हैं, आइकॉन कलर ये रहेगा हमारा, ठीक है। चलो ये हो गया आपका। यहाँ पे हमारे पास लेबल्स आ जाएंगे। यहाँ सबसे पहले मैं चलता हूँ यहाँ पे, यहाँ पे क्या करना होगा, हमें सारे ऑप्शंस बनाने होंगे। तो ऑप्शंस क्रिएट करने के लिए क्या करेंगे हम लोग, एफ करेंगे यहाँ पे, मतलब कमांड शिफ्ट एफ करने से वो जो आपका पैनल दिखाया आपको वो खुल जाता है, ठीक है, अगर आप मैकबुक में हो तो। 5 करते हैं इसको, ठीक, 5 हो जाएगा। और क्या करना है हमें यहाँ पे, फिर से आइकॉन रखना है, एक आइकॉन करता हूँ, ये रहा आपका आइकॉन, ये रहेगा मैसेज का आइकॉन। यहाँ पे मेल का आइकॉन करता हूँ, मैसेज का नहीं, मेल का आइकॉन रहेगा ये। कलर जो रहेगा वो रहेगा आपका ब्लू, ठीक है। और यहाँ पे रहेगा एक टेक्स्ट, कॉपी कर लेता हूँ, यहाँ पे कर लेता हूँ पेस्ट, आइटम स्पेस करता हूँ ट्वेंटी का, वैसे ट्वेंटी ज़रूरत नहीं है, एक काम करना पड़ेगा मेरे को, यहाँ पे रखना पड़ेगा एक रैप, ठीक है। रैप को इसमें डालता हूँ और इसको भी रैप में डाल देता हूँ और इसको मैं इधर कर लेता हूँ, ये इधर आ जाएगा, ठीक है। अब रैप के अंदर मैं दे देता हूँ स्पेस, ठीक। और जो इसका अलाइनमेंट है उसे मैं सेंटर अगर कर दूँ, वर्टिकल डायरेक्शन, सॉरी नहीं, सेंटर कर लेता हूँ, ठीक है। अब ये जो रो है, अब इसमें एक चीज़ और मुझे रखनी थी, टेक्स्ट जो नंबर शो करेगा, नंबर ऑफ मैसेजेस, इसको मैं कर लेता हूँ इधर, ठीक है। और ये मान लो अगर मेरे पास इतने मैसेजेस हैं तो ये यहाँ पे दिखा देगा। इस पर ज़रा क्लिक करता हूँ, ये ट्वेंटी का है ये यहाँ पे, तो इसको मैं कर लेता हूँ ट्वेंटी, लेकिन एट्टीन सही है, और इसको मैं रखता हूँ एट्टीन, वन एट, ठीक है। जो ये ट्वेंटी फोर है सही इतना, जिसका फिल कलर होगा वो होगा आपका प्राइमरी। वैसे प्राइमरी कलर में ये वाला प्राइमरी कलर नहीं होगा, दूसरा प्राइमरी कलर करता हूँ मैं। इसको मैं बिल्कुल लाइट कर दूँगा और लाइट करते हैं इसको, ठीक है, जैसे कि ये पता चले कि यूज़र इस पेज पे है। उसके लिए भी आपको एक कस्टम एक्शन बनाना पड़ेगा। सबसे पहले तो मैं स्टार्ट स्पेसिंग डाल देता हूँ कि इससे थोड़ा सा चिपका हुआ ना लगे। देखो ये चिपक रहा है यहाँ पे, ये देखो आप, काफ़ी टच लग रहा है ना इससे, तो वो चीज़ ना लगे। इसके लिए मैं क्या करूँगा, रो के अंदर स्टार्ट स्पेसिंग टेन का, इससे ज़्यादा हो जाएगा टेन, वन भी ज़्यादा हो जाएगा, तो इससे मैं ज़ीरो पॉइंट टू, ज़ीरो पॉइंट कुछ भी करूँगा तो ये ज़्यादा ख़राब हो जाएगा। ओके, एक काम करते हैं, इसको ना करके हम लोग पैडिंग कर लेते हैं, ठीक है। साइड साइड से पैडिंग कर लेते हैं। तो साइड से टेन की पैडिंग करूँ, यहाँ से मैं टेन की पैडिंग करता हूँ, तो ये अब ये काफ़ी सही लग रहा है। और जो आपका कंटेनर है ना, उसका बॉर्डर कलर हटा देता हूँ यहाँ से मैं, क्लियर कलर, ठीक है। अब काफ़ी सही लग रहा है ये, ये देखो, है ना। कॉपी करते हैं, इसको मैं डिलीट करता हूँ सबसे पहले तो। अब इसी कंटेनर को मैं डुप्लीकेट करते चला जाता हूँ। कितनी बार करना है, तीन, तीन छः एक सात बार, तीन चार पाँच छः सात, ठीक है। यहाँ पे क्या करेंगे, अब हमको स्टार वाला दिखाना होता है, star S T A R R E D, यहाँ पे रखते हैं स्टार।
यहाँ पे रखते हैं, लिखते हैं सेंट, मतलब जितने मैसेज सेंट हुए हैं वो सारे रहेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे कर लेता हूँ सेंट मैसेजेस का, ये सेंट हो गया। और ड्राफ्ट, ड्राफ्ट करते हैं इसको, यहाँ पे रखते हैं ड्राफ्ट, ड्राफ्ट हो जाएगा ये। देन स्पैम, स्पैम करना है हमें यहाँ पे। तो स्पैम के लिए हम लोग क्या करें, यहाँ पे स्पैम का आइकॉन मतलब अलर्ट का कर लेते हैं, ठीक है। Alert, A L E R T, alert. तो अलर्ट, अलर्ट का आइकॉन नहीं, इसमें भी नहीं है, ठीक है। ये स्पैम का सही है, यहाँ पे स्पैम कर लेते हैं इसको। देन क्या है हमारे पास, इम्पोर्टेंट। यहाँ पे आता हूँ, लिखता हूँ इम्पोर्टेंट, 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 ठीक है। और यहाँ पे रहेगा बिन, मतलब जो डस्टबिन में सेव है। इस पर क्लिक करता हूँ, इम्पोर्टेंट कर लेता हूँ, देखता हूँ, ठीक। ये रहेगा डस्टबिन डिलीट का, तो ये डस्टबिन है आपकी डिलीट के लिए, ठीक है। लेबल्स हमें ऐड करने होंगे, तो लेबल्स में भी सेम काम होगा जैसे यहाँ पे किया है मैंने। तो इसी चीज़ को मैं क्या करूँगा, यहाँ से डिलीट करता हूँ, इसको मैं करूँगा कॉपी, कॉपी के बाद पेस्ट करूँगा, फिर पेस्ट करूँगा, फिर पेस्ट, ऐसे करके पेस्ट करूँगा दो तीन चीज़, ठीक है। यहाँ पे लेबल्स का कलर भी डिफाइन होगा बैकएंड से ही, तो अभी जैसा है वैसे रहने दो, बस यहाँ पे लिख दो आप प्राइमरी, ठीक है। आप यूज़र से आइकॉन भी चूज़ करा लेना इसका। प्राइमरी कर लेते हैं। प्राइमरी के बाद हम लोग क्या करेंगे, सोशल, ठीक है, और वर्क यहाँ पे कर लेते हैं ऑल, ठीक। ये हो गया आपका। ये सारा जो बैकएंड होगा ना वो मैं क्रिएट करूँगा, तो इससे परेशान होने की ज़रूरत नहीं है आप लोगों को। इसका बैकएंड का वीडियो जल्दी ही आ जाएगा। यहाँ पे मैं क्लिक करके क्या करना होगा, हमें कंपोज कराना, मतलब मेल लिखाना है, तो कंपोज मैसेज करते हैं, ठीक है। ये हो गया आपका। अब जो सबसे मेन चीज़ है हमारा, जहाँ पे मैसेज रिसीव होगा उसे बनाना है ये वाला पेज। अब इस पे आते हैं और इसको बनाते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा, यहाँ पे मैंने तो इस यहाँ पे बॉर्डर रेडियस डाला हुआ है, तो एक लिस्ट रखेंगे और लिस्ट के ऊपर एक थोड़ा सा रखेंगे अपना डिलीट और इन सब चीज़ों का, बट ज़्यादा सही है कि हम लोग लिस्ट रखें सबसे पहले।
तो यहाँ पे रखता हूँ लिस्ट व्यू, लिस्ट व्यू रहेगा हमारा ये। दे देता हूँ इसको पैडिंग टेन का। अब इसके अंदर क्या रहेगा, कंटेनर्स रहेंगे कई सारे, ठीक है। तो कंटेनर्स में थोड़ा सा ऊपर करता हूँ, यहाँ पे इतना सही है। और जो हाइट है इसकी वो टू नहीं फाइव सही है, और थोड़ा सा खींच दूंगा नीचे इसको, ये इतना सही है। मैं एक मैसेज के लिए काफ़ी सही है ये, ठीक। ये हो गया आपका। और क्या करेंगे, अगर मैं एलिवेशन डालता हूँ तो एलिवेशन सही नहीं लगेगा यहाँ पे। इसको करूँगा बॉर्डर रेडियस अराउंड टेन का। वैसे यहाँ पे बॉर्डर रेडियस की ज़रूरत है नहीं, ठीक है, तो बॉर्डर कलर में डाल देता हूँ बस। वैसे बॉर्डर जब कलर डालूंगा तो बॉर्डर रेडियस का ज़रूरत पड़ेगा हमें। ये सही है, हल्का सा दिख रहा है ये। चलो ये हो गया आपका। और इसके अंदर हमें क्या रखना होगा, एक तो हमें एक्शन रखना होगा, मैसेजेस शो करना है, और फेवरेट करने का भी एक्शन रखना होगा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक रो रख लेंगे, ठीक है। इस रो को मैं थोड़ा सा पैडिंग दे देता हूँ, और इसमें क्या करेंगे, एक टेक्स्ट रखेंगे, ठीक है। ये टेक्स्ट हो गया आपका। इस टेक्स्ट को मैं फुल्ली एक्सपेंड कर दूंगा, जिससे कि मैं अगर इसको मैं बार बार कॉपी कर रहा हूँ ना, कॉपी करके पेस्ट करूँ तो देखो कहाँ तक ये अपने आप नीचे आ जाएगा, ठीक है। लेकिन इतना बड़ा हमें रखना नहीं है, छोटा सा मैसेज दिखाना है हमें बस। ये हो गया। और इस रो के अंदर एक और क्या रखेंगे हम लोग, रैप। ये रैप इधर रहेगा। इस रैप में क्या क्या चीज़ें रहेंगी वो बता देता हूँ आपको। सबसे पहला रहेगा हमारा आइकॉन बटन, एक चीज़ रहेगा यहाँ पे आइकॉन बटन में डिलीट का, ठीक है। और जो ये आपका आइकॉन बटन है, इसे मैं कॉपी करके यहाँ पे सीधे पेस्ट कर लेता हूँ, क्योंकि सेम चीज़ हमें रखना है और सेम तरह से रखना है। तो डिलीट करते हैं इसको, ये डिलीट कर लेते हैं, ठीक है। फिल कलर में क्या करेंगे, हल्का सा रेड वाला जो कलर है हमारा उसको रखेंगे। तो इसमें आता हूँ, ये जो हमारा रेड कलर है, सबसे पहले तो मैं सबसे ज़्यादा डार्क रेड पे चलता हूँ और इसको मैं कर लूँगा कम, वैसे ज़्यादा कम हो गया, इतना भी कम नहीं करना था, थोड़ा सा रेड रखते हैं इसको। और ये जो रहेगा हमारा आइकॉन कलर वो पूरा रेड रहेगा, ठीक है। डिलीट करेगा, डुप्लीकेट करते हैं इसको, फिर डुप्लीकेट करते हैं। जो रैप का इस रन स्पेस है इसको मैं थोड़ा सा स्पेसिंग दे देता हूँ टेन का, ठीक है। ये हो गया आपका। दूसरा रहेगा फेवरेट करने का, तो ग्रीन कलर रखते हैं इसमें, इसको मैं कर देता हूँ पूरा ग्रीन, ये पूरा डार्क ग्रीन रहेगा। डार्क ग्रीन मतलब ये ये वाला रहेगा, ठीक है। और इसको मैं फेवरेट मतलब फेवरेट का नहीं लाइक का कर लेता हूँ इसको, वैसे ज़्यादा ख़राब लग रहा है, ऐसे नहीं करना है हमें, थोड़ा और सही करते हैं इसको, यूज़ कलर करते हैं, ठीक है। ये हो गया, ठीक, बस इतना रखते हैं इसको। इसकी जो साइज़ है उसे चेंज करेंगे अराउंड सिक्सटीन का, सिक्सटीन नहीं एट्टीन सही है। ये हो गया आपका। और आइटम स्पेस कर लेते हैं बीच में ट्वेंटी का, ठीक है, ये हो गया आपका। और अगर आप चाहते हो कि यहाँ पे लेबल शो हो तो आप लेबल भी शो करा सकते हो। जैसे कि मान लो आपका ये हो गया, आप उसके सामने यहाँ पे लेबल भी शो करा लो, अच्छा ठीक है। तो एक बटन बनाओ यहाँ पे, सॉरी बटन कह रहा हूँ, कंटेनर बनाओ, राइट। इसको इधर कर लो, इसको करो थोड़ा सा छोटा। सबसे पहले यहाँ पे आप जो हाइट है ना उसको रख दो दो, उसके बाद तीन रख के देखो यहाँ पे ये वाला ऑप्शन आ जाएगा, तो इसको थोड़ा सा बड़ा कर लो, ठीक है, बड़ा हो गया। बॉर्डर रेडियस डाल दो अराउंड टेन का। फिल कलर नॉर्मल रखना है आपको, ये रखते हैं, यूज़ कलर करते हैं। इसके अंदर एक टेक्स्ट रखते हैं, कॉपी करके यहाँ पे करूँगा पेस्ट। ये रहेगा आपका सेंटर में, सेंटर में कर लेते हैं इसको, थोड़ा सा छोटा करेंगे अराउंड सिक्सटीन। इसको मैं थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ, ठीक है। इस पर क्लिक करता हूँ टेक्स्ट कलर पे, यहाँ पे क्लिक करेंगे और थोड़ा सा एक काम करते हैं, ऐसे नहीं सही है, ये ऊपर करता हूँ थोड़ा सा और ज़्यादा ख़राब लग रहा है। एक काम करते हैं, जो कंटेनर है ना उसका कलर थोड़ा सा और ट्रांसपेरेंट करते हैं। हाँ, अब टेक्स्ट का जो कलर है, टेक्स्ट कलर को थोड़ा सा ग्रीन करते हैं और डार्क ग्रीन, ठीक है, ये हो गया सही। मीडियम करते हैं, ठीक, ये हो जाएगा। किस नाम से रखो इसको, मतलब मान लो प्राइमरी नाम से है, ठीक है। ये हो गया आपका, क्रिएट हो गया। और उसी हिसाब से चाहो तो आप जो ये आपका बॉर्डर कलर है उसको भी चेंज करा सकते हो, ठीक है। तो इसको कैसे करना है वो मैं आपको बैकएंड में करके बताऊंगा कि किस तरह से आपको इसको कस्टमाइज़ करना होगा और किस तरह से आप सारी चीज़ें इसमें कर सकते हो। अभी तो मैं सिर्फ डिज़ाइन बना रहा हूँ, लेकिन इसको बाद में आपको पूरी तरह से क्लियर करके बताऊँगा इसे। तो लिस्ट व्यू में आते हैं, लिस्ट व्यू में आइटम स्पेस ट्वेंटी का थोड़ा सा और बड़ा करता हूँ, ट्वेंटी सिक्स का कर देता हूँ, ठीक है। ये आपके सारे मैसेजेस हो गए यहाँ पे। स्टार्ट स्पेसिंग टेन का कर लेता हूँ, एंड स्पेसिंग टेन का कर लेता हूँ, ठीक। रीऑर्डर नहीं करना है हमें, जैसा है वैसे रहने देते हैं इसको हम लोग। ये आपका जो बॉर्डर कलर है ना वो चेंज होगा आपके लेवल के हिसाब से। तो उसे कैसे करना है, कस्टम एक्शंस कैसे बनाने हैं उसके। कस्टम एक्शन मतलब कोड नहीं करने की बात कर रहा हूँ मैं, कस्टम एक्शन मतलब पेज स्टेट का यूज़ करके, ऐप स्टेट का यूज़ करके, उसको बताऊंगा आपको दूसरी वीडियो में। तो आज के लिए बस इतना ही रखते हैं, मिलते हैं आपको दूसरी वीडियो में। तब तक आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। Have a nice day.